नमस्कार स्टूडेंट्स, आज हम DCM JEE मेंस का पेपर डिस्कशन करने जा रहे हैं। ठीक है बेटा, सबसे पहला प्रॉब्लम क्या है, Ammonia form the complex CuNH3 whole four with the copper ion in the alkaline solution but not in acidic solution. Basically ये वाला जो है कॉपर प्लस टू जो है अमोनिया के साथ बेसिक मीडियम में तो कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन कर लेता है, लेकिन एसिडिक मीडियम में कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन नहीं कर पाता, क्योंकि होता क्या है कि अमोनिया एसिडिक मीडियम में H plus के साथ रिएक्शन कर लेगा और H plus के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पे NH4 positive cation बना देगा। अब NH4 positive cation जो है वो लिगेंड की तरफ बिहेव नहीं करता और लिगेंड की तरफ बिहेव नहीं कर पाएगा, इस वजह से कॉम्प्लेक्स का फॉर्मेशन नहीं कर पाएगा। तो प्रॉब्लम क्या कह रहा है अपना फोर्थ वाला ऑप्शन क्या कह रहा है, acidic solution protons are coordinated with ammonia molecules forming NH4 positive ion. ठीक है ना, तो इसका मोस्ट प्रॉपर आंसर कौन सा होगा, फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है, effective atomic number of CO, CO4 is 35, it attain stability by. Basically ये स्टेबिलिटी को कैसे अटेंड कर सकता है, सबसे पहले आपके पास इसके EN की वैल्यू 35 के बराबर दे रखी है। अगर ये इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करता है तो सिंपल सी बात, इलेक्ट्रॉन को कैप्चर करेगा तो इस कंडीशन में EN की वैल्यू 36 के बराबर आएगी। अगर EN की वैल्यू 36 है तो वो वाला कॉम्प्लेक्स क्या होगा, स्टेबल होगा। तो सबसे पहले अच्छा इलेक्ट्रॉन का एडिशन क्या होगा, रिडक्शन प्रोसेस होगा। तो इसमें रिडक्शन ऑफ CO CO4 ये प्रोसेस हो सकता है। दूसरा ये हो सकता है कि इसका डायमरेशन करा सकते हो। अगर इसका आप डायमरेशन कराओगे तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, CO CO8 ये वाला कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। और डायमरेशन के दौरान एक्स्ट्रा आपके पास मेटल मेटल बॉन्ड आएगा और मेटल मेटल बॉन्ड आने के कारण इसकी EN की वैल्यू कितनी आएगी, 36 के बराबर। तो दो तरीके अपने पास, एक तो डायमरेशन के द्वारा और दूसरा रिडक्शन के प्रोसेस के दौरान ये क्या हो सकता है, स्टेबिलिटी को गेन कर सकता है। इसलिए इसका आपका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन देखिए, प्रॉब्लम क्या है, which of the following complex having the largest CO bond length. Simple सी बात है, लार्जेस्ट CO bond किसकी होगी, जिसके अंदर सिनर्जी बॉन्डिंग क्या होगी, ज्यादा। तो सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा किसमें, जहां पे मेटल पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा। ठीक है, यहाँ पे पॉजिटिव पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, नेगेटिव में यहाँ पे माइनस टू आ रहा है तो माइनस टू आ रहा है तो टाइटेनियम में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी, ज्यादा। इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होने की वजह से सबसे ज्यादा बॉन्ड लेंथ जो है वो फोर्थ में हो जाएगी। ठीक है बेटा, next problem, in which of the following pair of the complex EN of the central atom are same. इसमें बताना है कि EN की वैल्यू किसमें सेम आएगी। ठीक है, NaCO4 के अंदर देखो Na का एटॉमिक नंबर तो 28, 28 में 6 लिगेंड इलेक्ट्रॉन पेयर दे रखे तो 28 प्लस कितना होगा एट, तो इसके EN की वैल्यू 36 के बराबर आएगी। सेम इसके अंदर Fe आपके पास किसमें पड़ा है, प्लस टू में, Fe 26 होता माइनस टू प्लस लिगेंड कितने 12 इलेक्ट्रॉन्स है तो 24 प्लस 12 यहाँ पे कितना होगा 36 के बराबर। तो इसमें भी EN की वैल्यू 36, इसमें भी EN की वैल्यू कितनी आ रही है 36, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आ जाएगा।
नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है, that pi acid ligand which uses its d orbital. भाई ऐसा पाई एसिड बताना है जिसमें डी ऑर्बिटल का यूज कर रहा है सिनर्जी बॉन्डिंग के दौरान। तो सिंपल सी बात, इसके अंदर तो पाई स्टार होगा, इसके अंदर पी है, इस पी के पास वैकेंट डी ऑर्बिटल और वैकेंट डी ऑर्बिटल होने के कारण इसके अंदर आपके पास क्या होगा, ये वैकेंट डी ऑर्बिटल का यूज करेगा इन द सिनर्जी बॉन्डिंग। इसका आंसर सेकंड आएगा। सिक्स वाला प्रॉब्लम आपको क्या पूछा गया है, करेक्ट आईपीएसी नोमेनक्लेचर, ठीक है ना, इसका आपको आईपीएसी नोमेनक्लेचर करना है, ठीक है। क्या करोगे आप, सिंपल सी बात है, ये वाला आपके पास जो होगा कॉम्प्लेक्स है कोऑर्डिनेशन स्पेस, इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, इसके ऊपर आपके पास कौन सा है, नेगेटिव चार्ज। सबसे पहले आप ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे, तो ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे तो यहाँ पे आपके पास क्या है, एक्स है, माइनस टू आ जाएगा, और ये ऑल ओवर के ऊपर चार्ज कितना है, थ्री का, और प्लस, या फिर ऐसे कह सकते हैं कि इसके ऊपर प्लस टू का चार्ज है, आयन एक्सचेंज करोगे तो इसके ऊपर माइनस टू का चार्ज आएगा। तो यहाँ से आप ऐसे कैलकुलेट करोगे तो x minus two, x minus two is equal to plus two के बराबर, तो एक्स की वैल्यू आपके पास कितने है कि प्लस फोर के बराबर। तो यहाँ पे एक्स की वैल्यू प्लस फोर के बराबर। सेम इसमें अगर देखोगे ना तो यहाँ से आपके पास क्या है, ये माइनस थ्री है, तो यहाँ से x minus six is equal to कितना आएगा, प्लस थ्री, तो एक्स की वैल्यू कितनी आएगी, प्लस थ्री, ठीक है ना। तो इसके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ रही है, प्लस थ्री के बराबर, इसके अंदर ऑक्सीडेशन स्टेट पैलेडियम की कितनी आ रही है, प्लस फोर के बराबर। तो देखो पहला वाला ऑप्शन के अंदर यहाँ पे क्या कह रहा है, डाई नाइट्रेटो, यहाँ पे डाई नाइट्रेटो ऊपर से इथिलीन बीस आ रहा है, लेकिन बीस में ये जो बी है इसको अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कंसिडर करना होता है, और अगर अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कंसिडर करो तो बीस पहले आएगा, तो ये वाला ऑप्शन आपका क्या हो जाएगा, रिजेक्ट हो जाएगा। सेकंड ऑप्शन देखते हैं, बीस इथिलीन डाइअमीन, इथिलीन डाइअमीन आ रहा है, ठीक है ना, डाई नाइट्रेटो भी आ रहा है, ठीक है, पालाडियम फोर्थ भी आ रहा है, हेक्सासाइनिडोक्रोमेट्स थर्ड, ये वाला ऑप्शन आपका सही है। थर्ड वाले ऑप्शन में देखो डाई नाइट्रेटो एन दे रखा है, और एन बेसिकली ये वाला जो है एनओ थ्री माइनस में इलेक्ट्रॉन पेयर एन नहीं देता है, कौन देता है, ऑक्सीजन देता है। इसका आप स्ट्रक्चर बनाओगे ना तो स्ट्रक्चर आपके पास कुछ इस तरीके से आएगा, यहाँ पे ओ माइनस आएगा, तो इसमें डोनर एटम नाइट्रोजन नहीं होता, केवल ऑक्सीजन होता है। यहाँ पे डोनर एटम एन दे रखा है, इसलिए आपका आंसर गलत होगा। इसका मोस्ट अप्रोप्रिएट आंसर कौन सा होगा, सेकंड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है कि आपके पास दो कंपाउंड दे रखे हैं, इस दोनों कंपाउंड के अंदर आपको बताना है इसको किसके द्वारा डिस्टिंग्विश कर सकते हो। सिंपल सी बात है, यहाँ पे काउंटर आयन क्या है, Cl है। अगर मैं इसको AgNO3 के साथ रिएक्शन कराता हूँ तो AgCl की क्या बन जाती है, व्हाइट पीपीटी बनती है भाई, ठीक है। और इसको अगर मैं AgNO3 के साथ रिएक्शन कराऊँ तो Br माइनस काउंटर आयन में, तो AgBr की क्या बनती है, येलो पीपीटी बनती है। तो AgBr की येलो और AgCl की आपके पास क्या बनती है, व्हाइट पीपीटी। तो दोनों में डिफरेंस आ रहा है, तो इसलिए हम AgNO3 द्वारा क्या कर सकते हैं, इसको डिस्टिंग्विश कर सकते हैं।
एट्थ वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, the total possible coordination isomer for the following compound. आपको बताना है कोऑर्डिनेशन आइसोमर्स बताना है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, इसमें ये वाले पे तो शॉर्ट ट्रिक से हम कर सकते हो डायरेक्ट, ठीक है ना। क्या है कि दोनों के अंदर मेटल आयन क्या आ रहा है, सेम आ रहा है दोनों कोऑर्डिनेशन स्फीयर के अंदर, और मेटल आयन सेम आ रहा है, तो सिंपल सी बात है जितना कोऑर्डिनेशन नंबर होता है ना इसका हाफ हो जाएगा। तो कोऑर्डिनेशन नंबर कितना है, फोर है दोनों के अंदर, तो फोर का हाफ कितना होगा, टू। तो इसके अंदर नंबर ऑफ कोऑर्डिनेशन आइसोमर कितना आएंगे, दो के बराबर, ठीक। सेम इसके अंदर आपको क्या करना पड़ेगा, चेंज करना पड़ेगा। तो यहाँ पे सीओ, यहाँ पे क्या रहा है इन थ्री, ठीक है, और यहाँ पे C R C two O four whole thrice. इसके अगर आप निकालोगे, एक बार चेंज करो तो यहाँ पे क्या आएगा, कोबाल्ट इन होल ट्वाइस आ गया, सी टू ओ फोर को एक बार इधर की तरफ लेके आया तो यहाँ पे क्या आएगा, सी आर इन एक बार आ गया, सी टू ओ फोर दो बार आ गया, ठीक है ना। एक और स्ट्रक्चर बनाओ और सी टू ओ फोर को एक्सचेंज करूं तो सी ओ इन कितनी वन टाइम्स रह जाएगा, और यहाँ पे सी टू ओ फोर कितने टाइम्स आएगा, सेकेंड बार, और यहाँ पे क्या आएगा सी आर, और यहाँ पे क्या आएगा इन टू टाइम्स और C two O four one times. एक बार और एक्सचेंज करोगे, एक बार और एक्सचेंज करोगे तो इसमें टोटल आइसोमर्स जो बनेंगे तो कितने आएंगे, चार। तो इसके अंदर आपके पास कितने आएंगे बेटा, चार आइसोमर्स आ जाएंगे, चार कोऑर्डिनेशन आइसोमर आएंगे। सेम इसमें भी आप एक्सचेंज कर लोगे, इसमें भी अगर आप आयन एक्सचेंज करोगे तो इसमें कोऑर्डिनेशन आइसोमर्स जो आएंगे कितने आएंगे, चार के बराबर। तो इसका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट नाइन्थ वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, in which of the racemic mixture is obtained the mixing of mirror image one ratio one molar, one ratio one molar ratio में करना है तो आपको ये देखना है, मिरर इमेज देखनी, और मिरर इमेज के अंदर आपको पता है कि ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए, और ऑप्टिकली एक्टिव ये फर्स्ट वाला है ना, आपको ये तो पता है M A A three type का जो कंपाउंड होता है वो क्या होता है, इस टाइप का स्ट्रक्चर होगा इसका, ठीक है ना। ये ए ए आ गया, ये ए ए, इस जगह पे भी क्या आएगा ए ए, ये दोनों इसकी मिरर इमेज जो है सुपर इम्पोज नहीं कर पाएगी, और सुपर इम्पोज नहीं कर पाएगी तो ऑप्टिकली एक्टिव होगा, और ऑप्टिकली एक्टिव तो सिंपल सी बात है ये और इसकी मिरर इमेज वन रेशियो वन के अंदर आ जाएगी, तो ये वाला आंसर आपका आ जाएगा जो कि एनेंटिओमर के सॉरी दो एनेंटिओमर की फॉर्म, एनेंटिओमर का मिक्सचर की फॉर्म रहेगा, एक तरह से रेसमिक मिक्सचर बन जाएगा वन रेशियो वन का। टेंथ वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, इस कॉम्प्लेक्स के बारे में बता रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे जेड एन प्लस टू है भाई, ठीक है ना। देखो जेड एन प्लस टू और कोऑर्डिनेशन नंबर अगर फोर दे रखा है तो सिंपल सी बात इसका स्ट्रक्चर जो होगा टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर, और हाइब्रिड स्टेट क्या आती है, एस पी थ्री आती है, ठीक है ना। अब टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर में आप चाहते क्या हो, देखो यहाँ पे आपके पास क्या है, एम आ गया, ये वाला क्या है ए ए टाइप का, ये सिमेट्रिकल लिगेंड है रेजोनेंस के कारण, ठीक है ना। और यहाँ पे ए और बी आ रहा है, ठीक है ना। अब इसके अंदर स्ट्रक्चर बनाओगे तो यहाँ पे ए और यहाँ पे क्या है ए आ गया, ठीक है ना। इस जगह पे ए आ गया और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा बी आ गया, ठीक है। अब देखो टेट्राहेड्रल स्ट्रक्चर ज्योमेट्रिकल आइसोमर तो शो करते नहीं, ठीक है। अच्छा इसके अंदर अगर इसको अगर ऐसे कट करो तो ये वाला अगर आप प्लेन लो ना तो ये दोनों मिरर में जाएगी, और मिरर में जाएगी इसका मतलब क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव, इसमें प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद होगी, तो इसका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड, ऑप्टिकली इनएक्टिव कंपाउंड होगा।
Next problem, select the correct code regarding the number of space isomer. Problem क्या पूछा है, number of space isomer. Space isomer का मतलब क्या होगा, नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर बताने, और नंबर ऑफ स्टीरियो आइसोमर में ज्योमेट्रिकल और ऑप्टिकल दोनों कंसीडर करने पड़ेंगे, ठीक। अब देखते हैं सबसे पहले, सबसे पहले मैं इसकी बात कर लेता हूँ, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या दे रखा है, M A two B two C two दे रखा है। सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनके पॉसिबल अरेंजमेंट बना देंगे, एक तरह से ज्योमेट्रिकल आइसोमर बना देंगे। तो यहाँ पे ए ए बी बी और यहाँ पे क्या आएगा, सी सी आ गया, ठीक है। एक अरेंजमेंट ये ले लिया। दूसरा अरेंजमेंट में क्या कर सकता हूँ मैं, इन दोनों को चेंज कर सकता हूँ। तो यहाँ पे क्या आएगा, ए बी और ए बी और इस जगह पे क्या आएगा, सी सी, ठीक। ऐसा भी तो कर सकता हूँ मैं, इन बी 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 और सी को एक्सचेंज करूँ तो यहाँ पे ए ए आ गया और यहाँ पे क्या आएगा, बी सी, और इस जगह पे क्या आएगा, बी सी आएगा, ठीक है। सेम इसको भी तो एक्सचेंज करो तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, ए सी, और अगला वाला क्या आएगा, ए सी, और सॉरी ये बी बी है, ठीक है ना, और अगला वाला क्या आएगा आपके पास, ए सी वाला आएगा, ठीक है ना। ये एक्सचेंज कर लिया। अब देखो इसके अंदर और एक्सचेंजेस कर लिया जाए, ठीक है ना। जैसे कि यहाँ पे सी सी था और सी सी में इन दोनों को अगर मैं एक्सचेंज करूँ तो यहाँ पे ए बी है और यहाँ पे ए सी आ जाएगा और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, ए सी, ठीक है ना, तो सॉरी बी सी आ जाएगा, ठीक है। अब देखो इसके अंदर ये वाला कंपाउंड, ये तो टोटल ज्योमेट्रिकल आइसोमर आएंगे, ये वाले कंपाउंड में ए ए सेम आ रहा है तो इसका मतलब ये वाला क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। यहाँ पे दो पेयर सेम आ रहे हैं, या फिर ऐसे कह सकते हो ये सी सी सेम आ रहा है तो ये भी क्या होगा आपके पास, ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा, ठीक है। इसमें भी ए ए सेम आ रहा है तो ये भी क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। इसके अंदर बी बी सेम आ रहा है तो इसका मतलब क्या होगा, ये वाला आपके पास ऑप्टिकली इनएक्टिव, ठीक है। एंड जबकि इसके अंदर कोई पेयर सेम नहीं आ रहा तो ये वाला क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव। जब ये ऑप्टिकली एक्टिव होगा तो इसकी मिरर इमेज को भी कंसिडर करना पड़ेगा, तो इसके दो आइसोमर होंगे, जबकि ये टोटल कितने हैं, चार है, तो चार है तो चार और दो कितने होंगे, छह। तो मतलब इसके आइसोमर की बात करें कितने आएंगे, छह स्पेस आइसोमर, ठीक है। अब दूसरे वाला देखते, इसके स्पेस आइसोमर कितना आ गया आपके पास, छह आ गए, तो मतलब ऑप्शन नंबर सेकंड और ऑप्शन नंबर थर्ड तो हट गया। अब हम बात करते हैं सेकंड ऑप्शन की, एम ए बी थ्री आ गया, ठीक है ना। तो एन ए बी थ्री के अंदर क्या होगा, देखो यहाँ पे आप सबसे पहले स्ट्रक्चर बनाओगे, यहाँ पे ए बी बाइडेंटेड लिगेंड है तो पहले ले लिया हमने ए बी ले लिया, ठीक है, दूसरा आगे ए बी और तीसरा ए बी, एक अरेंजमेंट ये हो गया। दूसरा अरेंजमेंट हम लोग क्या कर सकते हैं, ये भी तो ले सकते हैं। देखो यहाँ पे ए बी आ गया, ठीक है ना, और यहाँ पे क्या ले लिया मैंने बी ए, और अगेन मैंने क्या लिया, ए बी ले लिया, ठीक है ना। इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। अब देखो ये तो ज्योमेट्रिकल आइसोमर आ गया। अब ये वाला क्या होता है, ऑप्टिकली एक्टिव होता है, और अगर ऑप्टिकली एक्टिव होगा तो इसकी मिरर इमेज भी बनी, और मिरर इमेज में कितने प्रोडक्ट बनेंगे, दो बनेंगे एक तरह से, और ये भी ऑप्टिकली एक्टिव तो इसकी मिरर इमेज को भी कंसिडर करना पड़ेगा दो, तो टोटल इसके ऑप्टिकल आइसोमर कितने आएंगे, चार के बराबर आ जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने अभी क्या बताया कि इसके ऑप्टिकल आइसोमर, इसके टोटल स्पेस आइसोमर छह और इसके आपके पास कितने आएंगे, चार के बराबर, ठीक है। तो अपना ऑप्शन सेकंड और थर्ड तो पहले ही डिलीट हो गया था। अब बात करते हैं फर्स्ट की। फर्स्ट के डिफरेंट डिफरेंट पेयर बना, देखिए M A three B two C, तो ए ए तीन बार लिख लिया, ठीक है ना, बी बी दो बार आ रहा है और सी एक बार आ रहा है। पेयर बनाइए, पहला पेयर आपके पास कौन सा आ गया, ये वाला पेयर आ गया, ठीक है ना। अब हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों में आपस में एक्सचेंज कर ले, तो ये तो ए ए आ गया और यहाँ पे क्या आएगा बी बी, और यहाँ से क्या आया ए सी आ गया, ठीक है ना। और अगर मैं एक्सचेंज करूं इन दोनों का, अगर एक्सचेंज करूं तो यहाँ पे क्या आएगा ए बी, और यहाँ पे भी क्या आएगा ए बी, और यहाँ पे क्या आएगा ए सी, ठीक है ना। इसके अलावा और कोई पॉसिबिलिटी बनती नहीं। अब देखो ये वाला क्या होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव, ये भी क्या होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव, और ये A B A B same आ रहा है ना, तो ये भी क्या होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव। और जो ऑप्टिकली इनएक्टिव है तो उसको डबल बार कंसिडर करने की जरूरत नहीं। तो इसके टोटल स्पेस आइसोमर होंगे तीन के बराबर, तो तीन के बराबर, तो इसका आंसर कौन सा आएगा आपका फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा, तो इसका आंसर फोर्थ वाला। नेक्स्ट ट्वेल्थ वाला प्रॉब्लम क्या कहते हैं, series with the correct order of increasing delta naught complex having the same metal cation. तो सिंपल सी बात है, कार्बन डोनर अच्छे लिगेंड होते हैं, कार्बन डोनर में सीओ में सिनर्जी बॉन्डिंग होने के कारण ये ज्यादा सी एफ एस सी की वैल्यू रखेगा, तो सब ज्यादा सीओ, उसके बाद में सी एस थ्री माइनस, फिर बाद में फॉस्फोरस और हेलोजन, तो जाहिर सी बात है आपका इसका बेस, बेसिक कैरेक्टर कम होने की वजह से ये वाला जो है सिंपल सी बात है वीक फील्ड लिगेंड के अंदर कंसिडर करते हैं। तो इसका आंसर कौन सा आएगा बेटा, फर्स्ट वाला आ जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहे हैं, arrange the following, arrange the following in the order of decreasing number of unpaired electron. आपको बताना है इसके अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन का ऑर्डर। सिंपल सी बात है, सबसे पहले अपन लोग क्या करेंगे, F E H two whole six, ठीक है ना, F E plus two, F E plus two का कॉन्फिगरेशन, एफ ई का कॉन्फिगरेशन डी सिक्स एच टू, तो एफ ई प्लस टू का कितना होगा डी सिक्स के बराबर। ये वाला आपके पास क्या है, वीक फील्ड लिगेंड है, और वीक फील्ड लिगेंड पेयरिंग होने नहीं देता, one two three four five and six, इसमें total number of unpaired electron कितना आएंगे फोर। तो फर्स्ट वाले ऑप्शन में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएंगे फोर के बराबर। सेकंड वाली बात करें, सेकंड में एफ ई प्लस थ्री दे रखे, एफ ई प्लस थ्री का मतलब कॉन्फ़िगरेशन क्या आएगा डी फाइव, और डी फाइव के अंदर आपको मालूम होना चाहिए ये वाला स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो यहाँ पे क्या आएगा वन टू थ्री फोर और फाइव, तो यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा वन के बराबर आ जाएगा, ठीक है। आगे देखिए एफ ई, ये वाला एफ ई प्लस टू में, तो एफ ई प्लस टू में तो इसका मतलब क्या होगा कॉन्फ़िगरेशन डी सिक्स होगा, और डी सिक्स के अंदर आपके पास क्या होगा one two three four five six. ये सिंपल सी बात स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड तो पेयरिंग करा दी हमने। यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएंगे जीरो के बराबर, और यहाँ पे हम देखें एफ ई प्लस थ्री है, और एफ ई प्लस थ्री का मतलब क्या होगा डी, एक तरह से डी फाइव कॉन्फ़िगरेशन, और ये वाला क्या है वीक फील्ड लिगेंड है, और वीक फील्ड लिगेंड होने की वजह से one two three four five pairing नहीं हो पाएगी, तो total number of unpaired electron कितना आएंगे फाइव, तो यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आ रहा है बेटा फाइव। सेम यहाँ पे थर्टीन वाले प्रॉब्लम में आपको बताना है डिक्रीजिंग ऑर्डर में बताना है, तो सबसे ज्यादा नंबर ऑफ अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे फोर्थ के अंदर, उसके बाद में कितने आएंगे फर्स्ट के अंदर, उसके बाद में सेकंड, इसके बाद थर्ड। तो ऑप्शन नंबर कौन सा आएगा फर्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट प्रॉब्लम देखिए क्या कह रहा है, C O N S three whole five N O two plus साथ में C O N S three whole five O N O. देखो अटैचमेंट यहाँ पे क्या है, ओ एन ओ का है और साथ में क्या है, एन ओ टू का है, ठीक है। Will differ each in the following property. तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे अटैचमेंट डिफरेंट है तो इसका कलर क्या होगा, डिफरेंट हो जाएगा। तो यहाँ पे कलर आपके पास क्या होगा, डिफरेंट होगा। मैग्नेटिक मोमेंट, अ, सेम रहेगा क्योंकि N H three five times आ रहा है, यहाँ पे भी N H three five times आ रहा है, तो भी स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड मानते हुए कंसिडर कर सकते हैं। यहाँ पे ध्यान दें कलर डिफरेंट होगा। Next problem, among the nitrate of alkali metals which one can be decompose to it oxide. Simple सी बात है, आपको मालूम होगा लिथियम का नाइट्रेट जो है वो डिकम्पोज होकर किसमें होता है, L I two O plus साथ में एन ओ टू प्लस साथ में ओ टू में डिकम्पोज हो जाएगा। जबकि दूसरे वाले जो है ध्यान रखना, जैसे के एन ओ थ्री आया नीचे एन एन ओ थ्री आया, ये डिकम्पोज, डिकम्पोज होकर नाइट्राइट प्लस साथ में ओ टू देते हैं। जैसे के एन ओ टू प्लस साथ में क्या देगा, ओ टू प्रोवाइड करेगा। पूरा का पूरा डिकम्पोज नहीं होगा क्योंकि एन ए टू सी एस के जो नाइट्राइट है वो क्या होता है, डिकम्पोज आगे फर्दर नहीं होती, इसलिए ऑक्साइड का फॉर्मेशन नहीं करते। तो यहाँ पे आपका कौन सा आएगा, एल I N O three आ जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखो, डेल्टा नॉट की वैल्यू यहाँ पे कोऑर्डिनेट्स नंबर कितना है, छह, इसके लिए डेल्टा की वैल्यू दे रखी है और यहाँ पे आपके पास कोऑर्डिनेट्स नंबर चार है, इसके लिए डेल्टा टी की वैल्यू। तो सिंपल सी बात आपको पता है कि डेल्टा टी जो होता है ना वो four by nine of delta naught के बराबर। डेल्टा नॉट की वैल्यू अपने पास कितनी दे रखी है, एटीन थाउजेंड दे रखी है, ठीक है। सॉल्व करो तो ये कितना आएगा, टू थाउजेंड, मल्टीप्लाई करो तो यहाँ पे कितना आएगा आपके पास, एट थाउजेंड के बराबर। तो इसका आंसर क्या आएगा, एट थाउजेंड के बराबर आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, among the, uh, isoelectronic species दे रखी है, इसमें एटॉमिक रेडियस बताना। सिंपल सी बात है, आइसोइलेक्ट्रॉनिक स्पीसीज के अंदर जिसके ऊपर नेगेटिव चार्ज ज्यादा होता है ना, उसका साइज क्या होता है ज्यादा, तो साइज एस माइनस टू उसके बाद में C L minus K plus C A plus, standard problem में थर्ड वाला आंसर आ जाएगा। Next, the electron gain enthalpy of X would be equal to, देखो एक्स जो है इलेक्ट्रॉन को गेन करता है तो एक्स माइनस बनेगा, ठीक है ना। तो ऑपोजिट प्रोसेस के अंदर क्या होगा, इसमें एनर्जी रिलीज होती है, तो ऑपोजिट एक्स माइनस अगर इलेक्ट्रॉन को हटाना है तो जाहिर सी बात ऑपोजिट रिएक्शन हो जाएगा। तो इसका मतलब क्या होगा कि ऑपोजिट रिएक्शन में क्या होगा, एक्स माइनस की आयनाइजेशन एनर्जी जो होगी वो किसके बराबर, electron gain enthalpy of X के बराबर, मैग्नीट्यूड वाइज सेम रहेगी। तो यहाँ पे ionization potential of X minus second आ जाएगा। Next, the potassium when strongly in the excess of chlorine oxygen, potassium है और ऑक्सीजन को एक्सेस में लिया तो सिंपल सी बात है, एक्सेस में पोटेशियम परऑक्साइड का फॉर्मेशन कर सकता है, ठीक है। तो पहले तो वैसे तो के टू बनता है, फिर बाद में और O2 के साथ रिएक्शन का तो के टू ओ टू और ऑक्सीजन के साथ रिएक्शन का तो परऑक्साइड का फॉर्मेशन कर लेता है, क्योंकि साइज के की थोड़ी सी बड़ी है, तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, के ओ टू, ठीक।
Next point, the compound formed on heating sodium metal in the current of dry ammonia gas, ठीक है। तो सोडियम है और यहाँ पे हमने क्या लिया, ड्राई अमोनिया ले लिया, तो सिंपल सी बात है क्या बन जाएगा, एमाइड का formation N A N H two plus साथ में हाइड्रोजन का फॉर्मेशन हो जाएगा, तो सोडियम एमाइड का फॉर्मेशन होगा। अगर लिथियम होता ना तो सोडियम इमाइड का फॉर्मेशन होता। Next, sodium peroxide is used to purify the air in the submarines and confined spaces, ठीक है ना। बेसिकली सोडियम पेरोक्साइड का यूज क्यों करते हैं, क्योंकि ये CO2 को रिमूव करने में काम आती है। कैसे देखो, देखो Na2O2 की अगर मैं CO2 के साथ रिएक्शन कराता हूँ ना, तो पहले तो NO2O2 जो है वो डिकम्पोज होगा Na2O plus साथ में O2 में, ठीक है। ये वाला बेसिक ऑक्साइड, ये एसिडिक ऑक्साइड आपस में रिएक्शन कर लेगा, तो यहाँ पे Na2CO3 बन जाएगा प्लस साथ में O2 liberate होगा, तो O2 को तो लिबरेट कर रहा है और साथ ही साथ CO2 को क्या कर रहा है, एब्जॉर्ब कर रहा है, ठीक है। तो इसलिए सबमरीन्स में यूज कर सकते हैं आप, ठीक है। Mg2C3, simple सी बात है, Mg2C3 का स्ट्रक्चर बनाओगे ना तो Mg के प्लस टू आयन से दो Mg plus two है और C3 इस फॉर्म में रहेगा भाई, ठीक है ना। यहाँ पे ट्रिपल बॉन्ड, यहाँ पे माइनस वन और माइनस थ्री, ठीक है। अब देखो, अब आपको पूछा है कि इसके अंदर जो आयंस दे रखा है ना ये वाला, ठीक है, इसके अंदर सिग्मा बॉन्ड कितने आएंगे, दो तो सिग्मा आएंगे और दो पाई आएंगे, ठीक है ना। एक ट्रिपल बॉन्ड के अंदर दो पाई बॉन्ड होते हैं, ठीक है, तो two sigma and two pi, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। 23, which of the following salt does not impart colour to the flame. Simple सी बात है, यहाँ पे beryllium, magnesium, calcium, strontium, barium and रे, इसके अंदर बेरिलियम और मैग्नीशियम जो है वो फ्लेम टेस्ट नहीं देता, ठीक है, बाकी ये वाले देते, ठीक है। तो इसमें आपके पास मैग्नीशियम आ रहा है तो आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आ जाएगा। When MgCl2, देखो ये तो आपको पता है MgCl2 dot two H two है, डॉट सिक्स एच टू है, इसको अगर आप हीटअप करोगे, MgCl2 covalent character possess करता है और कोवेलेंट कैरेक्टर को अगर आप हीटअप करते हो तो ऑक्साइड, वाटर रिमूव नहीं होता, ऑक्साइड बनने की टेंडेंसी ज्यादा होती है। तो यहाँ पे क्या बन जाएगा, Mg strongly heat up करोगे तो Mg बन जाएगा, ठीक है। अगर यहाँ पे आयनिक कैरेक्टर होता ना, जैसे COCl2 dot two H two आता, तो उस कंडीशन के अंदर आपके पास क्या बनता, क्लोराइड बन जाता, प्लस साथ में टू एच टू हो जाता, इसके केस में ऑक्साइड बनी। अच्छा, अगर इसमें मैं dry air pass, dry HCl gas pass करके अगर हीटअप करते ना, तब यहाँ पे क्या बन जाता, क्लोराइड बन जाता, ठीक है। तो इसका आंसर फर्स्ट। 25 क्या कह रहा है, CO2 can not be obtained by heating. तो सिंपल सी बात है, Na2Ca के सोडियम है, पोटेशियम है, ठीक है ना, रूबिडियम है, सीजियम है, इनके कार्बोनेट जो होते हैं वो क्या नहीं होते, डिकम्पोज नहीं होती हीटिंग द्वारा, इसलिए आंसर कौन सा आएगा, फर्स्ट आएगा, ठीक है।
नेक्स्ट प्रॉब्लम 26 क्या है, which of the following statement are true about the second group element. Second group element के रिगार्डिंग आपको क्या बताना है, ट्रू स्टेटमेंट बताना है। प्रॉब्लम क्या कह रहा है, beryllium and magnesium from nitride in air, सही बात है। सेकंड ए के जो, अ, एलिमेंट है वो बेसिकली एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन के साथ रिएक्शन करके क्या बनाते हैं, नाइट्राइड का फॉर्मेशन करते हैं। बेरिलियम एम्फोटेरिक होते हैं, बात सही है, ठीक है ना। सी एच टू में एच की ऑक्सीजन स्टेट माइनस वन है, तो जाहिर सी बात है सेलिनाइट्राइड है। इसमें आंसर कौन सा आएगा, all are correct, fourth answer. Next problem N A N O three, ध्यान दीजिए बेटा, N A N O three को अगर आप हीटअप करोगे ना तो सिंपल सी बात मैंने बताया था, यहाँ पे आपके पास क्या बनता है, नाइट्राइट प्लस साथ में O two, nitrite further decompose नहीं होती, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, केवल ये वाला आ जाएगा, ठीक है। The basic character of the oxide M G O S R K two O N A O C H two, ठीक है ना। सिंपल सी बात है, लेफ्ट टू राइट जाते हो ना पीरियोडिक टेबल के अंदर, तब बेसिक कैरेक्टर क्या होता है, डिक्रीज होता है, टॉप टू बॉटम जाने पे इंक्रीज होता है, ठीक है ना। तो सबसे बात लेफ्ट में करें तो एन आई ओ जो है वो राइट साइड में आता है पीरियोडिक टेबल में, और राइट साइड में आएगा तो इसका मतलब क्या होगा, इसका बेसिक कैरेक्टर क्या होगा, कम होगा। फर्स्ट ए के और सेकेंड ए में ऑक्साइड में फर्स्ट ए का बेसिक कैरेक्टर का ऑक्साइड, ऑक्साइड का बेसिक कैरेक्टर ज्यादा होता है, और टॉप टू बॉटम जाओगे तो क्या होगा, बेसिक कैरेक्टर बढ़ेगा, तो इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है। 29 the incorrect statement among the following, आपको बताना है इसके अंदर इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन सा है, तो करेक्ट की पहचान कर लेते हैं। The first ionization potential of Al is less than first ion. देखो Mg एंड एल्यूमिनियम के अंदर अगर बात करें फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू Mg की क्या होती है, ज्यादा होती है, क्योंकि इसमें S से इलेक्ट्रॉन होता है, इसमें P से इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो पेनिट्रेटिंग इफेक्ट जो होता है S का क्या होता है, ज्यादा, इसलिए फर्स्ट आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू Mg की क्या होगी, ज्यादा। तो प्रॉब्लम क्या है, अगर first ionization potential of Al is less than first ionization potential of Mg, ठीक है, तो बात एकदम क्या है, सही है बात, ठीक है। तो फर्स्ट आंसर नहीं हो सकता है क्योंकि बात सही है। सेकंड क्या कहते हैं, second ionization potential of Mg is greater than, देखो सेकंड आयनाइजेशन पोटेंशियल की बात करें, Mg है और यहाँ पे Al है, ठीक है, Mg के अंदर से एक इलेक्ट्रॉन हम हटा चुके हैं यहाँ पे, और यहाँ से भी हमने क्या किया, एक इलेक्ट्रॉन को हटा दिया, ठीक है। अब देखो सेकंड आयनाइजेशन पोटेंशियल की बात कर रहा है, और सेकंड आयनाइजेशन पोटेंशियल में तो इलेक्ट्रॉन Mg आराम से Mg प्लस टू में जाएगा क्योंकि ऑक्टेट को कंप्लीट कर लेगा, और यहाँ से Al, अ, प्लस टू बनेगा, ठीक है ना। ये जब आराम से जाएगा तो आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू इसकी क्या होगी, कम होगी, तो इसका मतलब Mg की सेकंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी एज कंपेयर टू एल्यूमिनियम के मुकाबले में, ठीक है ना। यहाँ पे क्या है, second ionization potential of Mg is greater than the second ionization potential of sodium. अच्छा, एल्यूमिनियम का कंपेयर ही नहीं किया है, आपको सोडियम का किया है। देखो सोडियम की अगर बात करें तो यहाँ पे सोडियम में पहला इलेक्ट्रॉन हटा दिया तो ऑक्टेट कंप्लीट कर चुका है। ऑक्टेट कंप्लीट को ऑक्टेट से इलेक्ट्रॉन को हटाना बहुत मुश्किल सा काम है, इसलिए सोडियम की सेकेंड आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू मैग्नीशियम के मुकाबले में क्या होगी, बहुत ज्यादा। तो यहाँ पे मैग्नीशियम की ज्यादा बता रखी है, ठीक है ना। तो magnesium is greater than second ionization energy of sodium, ठीक है। तो ये गलत बात होगी ना, हमको इनकरेक्ट स्टेटमेंट ही पूछा है, इसलिए आपका आंसर कौन सा आएगा, सेकंड आ जाएगा, ठीक है बेटा। Next problem, the correct order of increasing solubility of water. ध्यान देना यहाँ पे ये सभी एलिमेंट्स जो दे रखे मेटल एलिमेंट्स मतलब मेटल्स जो दे रखे एक तरह से फर्स्ट ए के मेटल दे रखे और फर्स्ट ए में ध्यान रखने वाली बात क्या है, फ्लोराइड है, हाइड्रोक्साइड है, कार्बोनेट है एंड बाइकार्बोनेट है, ठीक है ना। इनमें टॉप टू बॉटम जाने पे सॉल्युबिलिटी क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, बाकियों की जनरली क्या होती है, घटती है। देखो यहाँ पे हम बात करें के एफ, एन एफ और एल एफ, तो टॉप टू बॉटम जाने पे फ्लोराइड की क्या होगी, बढ़ेगी, जबकि ये वाला एल एफ को ज्यादा बता रखा है, तो ये बात क्या होगी, गलत होगी, ठीक है ना। जहां तक बाइकार्बोनेट है तो बाइकार्बोनेट टॉप टू बॉटम जाने पे क्या होगी, बढ़ेगी, तो ये बात क्या है, सही है, ठीक है ना। कार्बोनेट की अगर बात करें तो कार्बोनेट में ये उल्टा दे रखा है, ठीक है ना। अच्छा, इनके अलावा अगर है तो नाइट्रेट की सॉल्युबिलिटी क्या होती है, जल्दी घटती है, तो टॉप टू बॉटम जाने पे घटेगी, तो इसकी सबसे ज्यादा होनी चाहिए, ये वाली भी बात गलत है, तो इसका आंसर कौन सा आएगा बड़ा, सेकंड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next section B, integer type के प्रॉब्लम है, ठीक है। क्या करें इन प्रॉब्लम के अंदर, how many complex will follow Sidgwick EN rule, आपको बताना है सिडविक का ईएन रूल, मतलब एक तरह से ईएन रूल को फॉलो कौन करता है, ठीक है ना। आप जरा देखें, सबसे पहले इसकी अगर बात करें हम, ठीक है ना। देखो यहाँ पे आपके पास एच जी जो है, एच जी का एटॉमिक नंबर होता है 80 के बराबर, ठीक है। यहाँ पे एच जी किसमें, प्लस टू में, तो प्लस टू में दे रखा है, और एच जी के पास लिगेंड कितने टोटल 4, तो 80 माइनस टू कर लिया, 80 माइनस टू कितना होगा, क्योंकि ऑक्सीजन स्टेट प्लस टू है, तो 80 माइनस टू कितना हुआ अपने पास 78, प्लस लिगेंड कितने आ रहे, 4 लिगेंड, तो 8 इलेक्ट्रॉन देगा, तो यहाँ पे कितना होगा टोटल 86 के बराबर। तो ये वाला ईएन रूल को फॉलो करेगा भाई, 86 नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, तो ये वाला फर्स्ट वाला जो है ईएन रूल को फॉलो करेगा, ठीक है। सेकंड देखते हैं के फोर एफ ई सी एन सिक्स, इसके अंदर एफ ई की ऑक्सीजन स्टेट कितनी आ रही, प्लस टू आ रही, ठीक है। एफ ई कितना होता है 26, और प्लस टू माइनस टू मतलब एक तरह से कितना हुआ, तो 26 माइनस टू कितना हुआ 24। लिगेंड कितने हैं आप पास 6 लिगेंड, तो टोटल 12 इलेक्ट्रॉन आएंगे, तो 24 प्लस 12 कितना हुआ 36, मतलब ये भी ईएन रूल को फॉलो करता है, ठीक है। अब इसके अंदर देखो एनओ है और यहाँ पे सीओ है, एनओ 3 इलेक्ट्रॉन डोनर होता है भाई, जबकि एफई जो होता है, सीओ जो होता है 2 इलेक्ट्रॉन डोनर होता है। एफई की ऑक्सीजन स्टेट यहाँ पे 0 है, एफई 26 है, 26 माइनस जीरो, क्योंकि ऑक्सीजन स्टेट कितनी आ रही है, 0 आ रही है, तो 26 2 इलेक्ट्रॉन टोटल आप पास 26 प्लस यहाँ से कितना इलेक्ट्रॉन मिलेगा, 4 इलेक्ट्रॉन मिलेगा, जबकि यहाँ पे कितना मिलेगा, टू, सिक्स इलेक्ट्रॉन मिलेगा, तो 26 प्लस 4 कितना हुआ थर्टी, थर्टी प्लस सिक्स कितना होगा, थर्टी सिक्स। तो ये भी सिडविक ई एन रूल को फॉलो करेगा। अब देखो इसको हम बात करें, यहाँ पे प्लेटिनम प्लस फोर में भाई, प्लेटिनम कितना है, प्लस फोर में, ठीक है ना। प्लेटिनम जो है इसका कितना होता है, सेवेंटी एट, सेवेंटी एट में से फोर गया, कितना बचा अपने पास, एक तरह से सेवेंटी फोर बचा। लिगेंड कितना आ रहा है, छह, तो बारह ऐड कर लो, बारह ऐड करोगे कितना आएगा, एटी सिक्स। मतलब ये भी क्या करेगा, सिडविक ई एन रूल को फॉलो करेगा, ठीक है। फिर बाद में बात करते हैं इसकी, यहाँ पे प्लेटिनम प्लस दो में है भाई, ठीक है ना, प्लेटिनम प्लस दो में है। यहाँ पे जरा ध्यान दो, प्लेटिनम कितना होता है, सेवेंटी एट में से टू गया, कितना बचा, सेवेंटी सिक्स। और लिगेंड कितने आ रहे बताइए, चार, चार का मतलब कितना होगा, आठ लिगेंड आ रहे, आठ इलेक्ट्रॉन आ रहे, और आठ इलेक्ट्रॉन आ रहे तो ये कितना होगा, एटी फोर। मतलब ये वाला ई एन रूल को फॉलो नहीं करेगा। बात करते हैं आगे N I F six minus two, N I की ऑक्सीजन स्टेट कितनी आ रही है, plus four, N I twenty eight number का होता है, प्लस फोर का मतलब चार इलेक्ट्रॉन चला गया तो कितना होगा, ट्वेंटी फोर, और ट्वेंटी फोर में से ट्वेल्व जोड़ना है तो ट्वेल्व जोड़ोगे तो कितना आएगा, थर्टी सिक्स। तो ये भी ई एन रूल को फॉलो कर लेगा, ठीक है। तो आपके पास पूछा गया है कि कितने कॉम्प्लेक्सेस जो है वो ई एन रूल को फॉलो करेंगे, तो देखो first, second, third, fourth and five, तो इसका आंसर कितना आएगा, पांच आ जाएगा, जो ई एन रूल को फॉलो करेगा, ठीक है बेटा। Next, the hapticity of organic ligand in the following complex. आपको ये कॉम्प्लेक्स दे रखा है, इस कॉम्प्लेक्स की आपको क्या बतानी है, हैप्टिसिटी बतानी है। कैसे करोगे, तो सिंपल सी बात है, ये मेटल आयन को इलेक्ट्रॉन पेयर दे रहा है। यहाँ पे देखो पाई बॉन्डेड जो सिस्टम है ना, कितने कार्बन से अटैच है, इसको अपन हैप्टिसिटी कहते हैं। तो यहाँ पे pi bonded system one two three four five six, six carbon से अटैच है, इसलिए इस कॉम्प्लेक्स में इसकी हैप्टिसिटी जो आएगी कितनी आएगी, छह के बराबर आ जाएगी, ठीक है। Next problem, the coordination number of the central atom. इसमें सेंट्रल एटम में कोऑर्डिनेशन नंबर होता है, सिंपल सी बात है। ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी आ रही है, प्लस थ्री, और कोबाल्ट की प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट हो तो जनरली कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होता है, छह। ये वाला फ्लेक्सीडेंटेड लिगेंड की तरफ भी करेगा तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे बाइडेंटेड लिगेंड होगा तो कोऑर्डिनेशन नंबर छह आ जाएगा, तो इसका आंसर छह आ जाएगा भाई। फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं भाई, क्या कह रहा है, number of optically active isomer for the complex formula M A two B two C D, ठीक है ना। तो पहले ऑप्टिकली एक्टिव की बजाय पहले हम टोटल नंबर ऑफ पॉसिबिलिटीज ले लेते हैं। तो यहाँ पे A A B B and C D, एक पेयर तो ये वाला आ गया, ठीक है। दूसरा पेयर इन दोनों का एक्सचेंज करो तो यहाँ पे ए बी हो गया, यहाँ पे भी ए बी हो गया, और यहाँ पे आपके पास क्या आया, सी डी आ गया, ठीक है। फिर हम लोग क्या करते हैं, इन दोनों का एक्सचेंज करते हैं, ए को यथावत रखो, यहाँ पे क्या आएगा बी सी और यहाँ पे क्या आएगा बी डी, ठीक है। फिर हम लोग इन दोनों का एक्सचेंज करते हैं तो क्या होगा, देखिए ए सी बी बी और यहाँ पे क्या आएगा, ए डी आ जाएगा, ठीक है। अब क्या करते, इन दोनों को एक्सचेंज करें, इन दोनों को अगर एक्सचेंज करते हो तो यहां से क्या आएगा ए बी and B C and A D आ जाएगा, ठीक है। और पॉसिबिलिटीज देखते हैं, देखो इन दोनों को एक्सचेंज करते एक बार, तो ये ए बी है और ये क्या आएगा, ए बी की बजाय हम लोग बी डी यहाँ पे आ गया और यहाँ पे क्या आएगा, ए सी आ गया, ठीक है। ये वाली पॉसिबिलिटी चेक करते रिपीट हो रही है क्या, ये वाली पॉसिबिलिटी कहीं पे रिपीट नहीं हो रही, A B B D A C repeat नहीं हो रही, साथ में A B B C and A D भी रिपीट नहीं हो रही। अब देखो ये वाला ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, दोनों सेम आ रहे, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, जबकि ये वाला क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव, और ये भी क्या है, ऑप्टिकली एक्टिव। तो ऑप्टिकली एक्टिव दो पेयर आ रहे हैं, इसका मतलब क्या होगा, total number of optically active isomer कितना आएँगे, चार। तो इसका आंसर क्या आएगा, चार आ जाएगा। Next point, number of unpaired electron, इसमें बताना number of unpaired electron T two G set के अंदर, कोबाल्ट किसमें, प्लस थ्री में, ठीक है ना। कोबाल्ट का configuration D seven S two होता है भाई, ठीक है ना। प्लस थ्री का मतलब कितना होगा, दो इलेक्ट्रॉन यहाँ से चले गए, एक डी के अंदर चले गए, तो डी सिक्स। अपन को बताना क्या है, टी टू जी सेट के अंदर बताना, T two G, T two G set का मतलब ऊपर वाला सेट, सॉरी ये वाला नीचे वाला सेट, ये वाला सेट क्या होगा, E G set. Total number of electron कितना है, छह। इसको अपन लोग क्या मानते हैं, वीक फील्ड लिगेंड। तो वन टू थ्री, ठीक है ना। यहाँ पे क्या आएगा, फोर फाइव, और यहाँ पे क्या आएगा, six. Total number of unpaired electron पूछा है, तो total number of unpaired electron कितना आएंगे, दो। तो इसका आंसर कितना आएगा, दो के बराबर आ जाएगा, ठीक है। Next problem, the number of maximum covalent bond form by beryllium. Beryllium simple सी बात है, मैक्सिमम से मैक्सिमम कितना बॉन्ड बना सकता है, चार बॉन्ड बना सकते हैं, तो इसलिए मैक्सिमम कोवेलेंट बॉन्ड कितना आएगा, आंसर चार। How many three centre four electron bond present in dimer. Dimer बनाते थे BeCl2 का, देखो BeCl2 का डाइमर, ये वाला आपके पास BeCl2 का डाइमर है, ये इलेक्ट्रॉन पेयर देगा, ये वाला इसको इलेक्ट्रॉन पेयर देगा, ठीक है। ये वाला बॉन्ड कौन सा है, three centre four electron bond, ये भी कौन सा three centre four electron bond, तो कितने हैं टोटल, दो, तो आंसर कितना आएगा, दो। नेक्स्ट प्रॉब्लम ध्यान दे, how many water molecule are present in gypsum. Gypsum का फॉर्मूला होता है C A S O four dot two H two, तो वाटर मॉलिक्यूल कितना आएगा, दो, तो आंसर कितना आएगा, दो, ठीक है। Next, the total number of elements which have only single oxidation state other than zero, other than zero. Caesium first A का एलिमेंट है तो प्लस वन ही ऑक्सीडेशन स्टेट शो करता है, बेरी, बेरियम सेकंड ए का है तो प्लस टू ही ऑक्सीडेशन स्टेट शो करेगा, फ्लोरीन माइनस वन शो करेगा, जेडएन प्लस टू शो करता है, बेरिलियम भी प्लस टू, स्ट्रोंशियम भी प्लस टू, गैलियम, गैलियम ध्यान दे प्लस वन और प्लस थ्री दोनों शो करता है, जबकि पीबी प्लस टू और प्लस फोर दोनों शो करता है। तो अपने को क्या पूछा, ओनली सिंगल ऑक्सीडेशन स्टेट पूछा है, तो आंसर कितना है, one two three four five six, इसका आंसर कितना आएगा, सिक्स के बराबर आ जाएगा, ठीक है भाई।
Next, number of unpaired electron in brown ring complex. देखो ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स का फॉर्मूला क्या होता है, F E H two whole five, और यहाँ पे क्या आएगा एन ओ, और यहाँ पे क्या आएगा S O four. H two यहाँ पे वीक फील्ड लिगेंड मानना है, एफ ई की ऑक्सीडेशन स्टेट यहाँ पे प्लस वन होगी भाई, ठीक है ना, प्लस वन। तो देखो twenty six, twenty six minus one के ऊपर ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव में से अठारह घटा दो, अठारह घटाओगे तो सेवन आएगा, ठीक है ना। और वीक फील्ड लिगेंड में अपन लोग क्या करेंगे, one two three four five six seven, unpaired electron कितना आ रहा है तीन, तो यहाँ पे ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितना आएँगे, तीन के बराबर आ जाएँगे, ठीक है भाई। अब हम JEE एडवांस का पेपर का डिस्कशन करने जा रहे हैं। पहला क्या कह रहा है, the carbonyl compound that has least value of stretching frequency. आपको बताना स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी की लीस्ट वैल्यू। तो सिंपल सी बात है कि बॉन्ड लेंथ जितनी ज्यादा आएगी सीओ की, इसका मतलब इसकी स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी उतनी ही कम होगी, ठीक है ना। हमको लिस्ट वैल्यू बतानी, ठीक है ना। तो लिस्ट वैल्यू बताने का मतलब क्या है, कार्बन सीओ की बॉन्ड लेंथ जो है वो मैक्सिमम किसके अंदर होगी, ठीक है ना। तो जिसमें सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा होगी इसमें सीओ की बॉन्ड लेंथ क्या होगी ज्यादा। सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा किसमें होगी, जिसमें मेटल पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी ज्यादा। यहाँ पे प्लस आ रहा है तो यहाँ पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। अच्छा, यहाँ पे जो डाइन आ रहा है, यहाँ पे भी प्लस आ रहा है तो यहाँ पे भी इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी। डाइन क्या है, बेसिकली ये वाला इलेक्ट्रॉन डोनर है, तो सीआर पर इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा तो सीआर पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या कर लेगा, बढ़ा देगा। और अगर सीआर पर इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ जाएगी तो ये सिनर्जी बॉन्डिंग्स में इलेक्ट्रॉन क्या करेंगे, सीओ को ज्यादा देंगे। ज्यादा देंगे तो इसका मतलब क्या होगा, सीओ की बॉन्ड लेंथ क्या होगी, बढ़ जाएगी। और सीओ की बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो स्ट्रेचिंग फ्रीक्वेंसी की वैल्यू क्या होगी, कम हो जाएगी। तो लिस्ट पूछा है तो आपका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है ना। अच्छा, एनएस नाइट्रोजन डोनर होता है वो गुड इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, इसलिए इलेक्ट्रॉन डेंसिटी बढ़ा देगा, जबकि सीओ जो है वो इतना गुड इलेक्ट्रॉन डोनर नहीं होता, ठीक है ना, पाई एक्सेप्टर अच्छा होता है। Second, in the complex MC bond order is maximum, ठीक है। तो आपको मेटल एंड कार्बन के बीच में bond order maximum to maximum ज्यादा चाहिए, इसका मतलब सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा होनी चाहिए। तो सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा किसमें होगी, जहां पे इलेक्ट्रॉन डेंसिटी क्या होगी ज्यादा। तो देखो ये तो न्यूट्रल है, इसमें इलेक्ट्रॉन डेंसिटी कम होगी, यहाँ पे नेगेटिव में इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी तो माइनस टू आ रहा है, माइनस टू में और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी ज्यादा होगी, तो इसलिए मेटल कार्बन में बॉन्ड स्ट्रेंथ सबसे ज्यादा इसमें फर्स्ट के अंदर हो जाएगी। थर्ड वाला ऑप्शन, पैराग्राफ सेकंड, पैराग्राफ सेकंड के अंदर क्या कह रहे हैं, which of the following complex is expected to absorb four thousand angstrom to seven eight zero angstrom region, ठीक है ना। मतलब ये नहीं कि विजिबल रेंज के अंदर कौन आ रहा है, तो जैसी बात जो कलर शो करेगा वो विजिबल रेंज में आएगा। यहाँ पे टाइटेनियम प्लस फोर है, ठीक है ना, टाइटेनियम प्लस फोर मतलब डी जीरो कॉन्फ़िगरेशन, तो इसमें डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा, ठीक है ना। सी आर प्लस थ्री में डी डी ट्रांजिशन होने की पॉसिबिलिटी है। स्कैंडियम भी यहाँ पे प्लस थ्री में, scandium plus three D zero configuration, ठीक है ना, तो इसमें डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा। और यहाँ पे जेड एन प्लस टू दे रखा है, जेड एन प्लस टू में डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होगा और डी टेन कॉन्फ़िगरेशन में डी डी ट्रांजिशन नहीं होगा। तो इसका मतलब केवल और केवल किसमें आएगा, सेकेंड जो है डी डी ट्रांजिशन शो करेगा, इस वजह से ये कलर शो करने की टेंडेंसी रखेगा, इसलिए ये विजिबल रेंज में आएगा। नेक्स्ट आपको पूछा क्या गया है कि यहाँ पे आपके पास क्या है, अलग अलग लिगेंडों के साथ कलर बताना, तो आपको कलर की मैचिंग करानी, ठीक है। सबसे पहले मैं आपको बता देता हूँ कि जो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होता है, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के अंदर, अ, सी एफ एस सी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, और जिसमें सी एफ एस सी की वैल्यू ज्यादा होगी इसका मतलब ई एब्जॉर्प्शन की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, जिसमें ई एब्जॉर्प्शन ज्यादा होगा ई एमिशन क्या होगा, कम, और ई एमिशन कम होगा इसका मतलब लैम्डा एमिशन क्या होगा, ज्यादा, ठीक है ना। तो लैम्डा एमिशन ज्यादा किसका होगा, अगर हम बात करें विबग्योर के अंदर, विबग्योर, विबग्योर के अंदर इधर से इधर की तरफ जाओगे तो लैम्डा आपके पास क्या होता है, बढ़ता है। रेड का लैम्डा क्या होता है, सबसे ज्यादा। अ, जहां पर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड होंगे, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड के लिए लैम्डा एमिशन की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा से ज्यादा, ठीक है। तो सबसे ज्यादा स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड कौन सा है, सीएन। तो सीएन किधर की तरफ मूव करेगा, रेड की तरफ, ठीक है। तो इसका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला, रेड के साथ मैच किया, ठीक है। सेकंड स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड कौन सा है, अमोनिया, ठीक है ना। तो रेड के बाद में यहाँ पे जो ऑप्शन दे रखे हैं उसके अंदर येलो आ रहा है, ठीक है। तो येलो आ रहा है यहाँ पे, रेड के बाजू में येलो, तो आपका इसका आंसर कौन सा आएगा, थर्ड वाला आ जाएगा, ठीक है। आगे चलते, अ, फिर बाद में एच टू आ गया, एच टू, अ, यहाँ पे ग्रीन ऑप्शन में आ रहा है, तो इसके नजदीक में क्या आ रहा है, ग्रीन आ रहा है, तो यहाँ पे आपके पास क्या आएगा, सेकंड आएगा, और बचा कुछ आपके पास कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला आएगा। तो मैचिंग कराते, अ, सबसे पहला जो ऑप्शन है इसमें थर्ड आना चाहिए, ठीक है ना। सबसे पहले ऑप्शन में आपके पास क्या आना चाहिए, थर्ड, सबसे पहले ऑप्शन में थर्ड, ठीक है। अ, ए के साथ मैचिंग, ए के साथ मैचिंग में थर्ड, ठीक है। फिर बाद में देखते हैं बी के साथ फर्स्ट, तो बी के साथ फर्स्ट आ रहा है, सी के साथ सेकंड, सी के साथ सेकंड, और डी के साथ फोर्थ, फोर्थ। तो इसमें ऑप्शन कौन सा आएगा, फर्स्ट वाला ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला वाला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, ध्यान दे कि आपके पास which of the following match are incorrect, आपको इसके अंदर बताना है डाइपोल मोमेंट की वैल्यू बतानी, मतलब म्यू की वैल्यू बतानी, ठीक है। तो म्यू की वैल्यू कैलकुलेट कर सकते हैं सबसे पहले अनपेड इलेक्ट्रॉन निकाल के, ठीक है। इसके अंदर वी कौन सा आएगा, वी प्लस थ्री आएगा, ठीक है ना। Scandium titanium vanadium V plus three, vanadium जो होता है डी फाइव एस टू और वानाडियम होता है डी थ्री एस टू, ठीक है ना। इसके अंदर तीन इलेक्ट्रॉन चले गए, तो तीन इलेक्ट्रॉन चले गए, दो इसके अंदर चले जाएंगे, तो यहाँ पे डी टू आ जाएगा, और डी टू में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, दो। तो फर्स्ट के अनपेड इलेक्ट्रॉन आपके पास कितने आएंगे, दो के बराबर, ठीक है। और दो अनपेड इलेक्ट्रॉन आएंगे तो इसका मतलब म्यू की वैल्यू जो आएगी वो आपके पास root N N plus two, मतलब रूट एन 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 की वैल्यू टू लिखोगे तो आपके पास रूट एट के बराबर आएगी, मतलब ये वाला ऑप्शन एकदम सही है, ठीक है। तो इसका मैचिंग यहाँ पे एकदम क्या आ रही, सही आ रही। क्रोमियम की बात करें, क्रोमियम यहाँ पे प्लस थ्री में है, ठीक है, सी आर प्लस थ्री में, C R plus three, C R का कॉन्फिगरेशन तो डी फाइव एस टू वाला एस वन, तो प्लस थ्री में क्या आएगा, एक इसके अंदर से चला गया और दो इसके अंदर से चला गया, तो एक इसके अंदर चला गया, दो इसके अंदर, तो डी थ्री आया। तो इसमें अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे, तीन आएंगे, ठीक है ना। और तीन अनपेड इलेक्ट्रॉन आएंगे तो इसका मतलब म्यू की वैल्यू कितनी आएगी, रूट फिफ्टीन। सेकंड वाला ऑप्शन सही। थर्ड वाले में ध्यान दें, यहाँ पे कॉपर जो आ रहा है वो कॉपर प्लस टू में आ रहा है, और कॉपर प्लस टू के अंदर कॉपर प्लस टू का कॉन्फ़िगरेशन डी नाइन होता है, और डी नाइन के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे आपके पास, देखिए डी नाइन के अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन एक आएगा, और एक अनपेड इलेक्ट्रॉन आएगा तो म्यू की value root one one plus two मतलब रूट थ्री के बराबर, तो इसका मतलब इसके अंदर रूट थ्री के बराबर, ये वाली बात सही हो जाएगी। नेक्स्ट कोबाल्ट ऑक्स, ध्यान रखना कोबाल्ट प्लस थ्री है, कोबाल्ट प्लस थ्री के साथ ऑक्सलेट आयन जो है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव करेगा, मतलब ऑक्सलेट ऑक्सलेटो लिगेंड है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव करेगा, और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव करेगा तो इसका मतलब पेयरिंग कराएगा। तो कोबाल्ट डी सेवन एस टू होता है, और आपके पास क्या आ रहा है कोबाल्ट प्लस थ्री आर, तो प्लस थ्री के अंदर तीन इलेक्ट्रॉन चले गए, तो यहां से क्या आएगा डी सिक्स एस जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। अब डी सिक्स एस जीरो में चेक करो, यहाँ पे वन हो गया, यहाँ पे टू, यहाँ पे थ्री, यहाँ पे फोर, फाइव और सिक्स, अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो आएंगे। हमको यहाँ पे अनपेड इलेक्ट्रॉन जीरो तो म्यू की वैल्यू जीरो के बराबर होनी चाहिए। आपको पूछा गया है कौन सा मैच इनकरेक्ट है, तो आपका कौन सा फोर्थ वाला मैच क्या हो जाएगा बेटा, इनकरेक्ट हो जाएगा, ठीक है। सिक्स वाला प्रॉब्लम देखिए, among the following complex which has the square planar geometry, कौन सा स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री रखता है। रोडियम जस्ट कोबाल्ट के नीचे आता है, ठीक है ना, फोर डी सीरीज का एलिमेंट है, और फोर डी सीरीज के एलिमेंट में आपको स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव कराना है, और जब आप स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव कराओगे और यहाँ पे कोऑर्डिनेट नंबर फोर है, तो सिंपल सी बात स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री आएगी, तो फर्स्ट आंसर आ जाएगा। सेकंड में कॉपर प्लस टू है भाई, कॉपर प्लस टू में सल्फर डोनर एटम है, ये वीक फील्ड लिगेंड की तरफ बिहेव करेगा, इसलिए ट्रांसफरेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन नहीं हो पाएगा, इस वजह से इसकी टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी। हमको स्क्वायर प्लेनर पूछी तो ये आंसर नहीं हो सकता। यहाँ पे निकल जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में भाई, ठीक है ना, और निकल जब जीरो ऑक्सीडेशन स्टेट में, और तो जाहिर सी बात है डी एट एस टू, ठीक है, तो जब पीपीएस थ्री आएगा तो एस के इलेक्ट्रॉन भी डी के अंदर चले जाएंगे, तो डी टेन फुल हो जाएगा, तो इसका मतलब एस पी थ्री हाइब्रिडेशन स्टेट आएगी, और S P three hybridisation state आने का मतलब क्या है कि आपके पास स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री ना होकर टेट्राहेड्रल ज्योमेट्री होगी, इसलिए आपका आंसर थर्ड वाला नहीं होगा। फोर्थ वाला देखिए M N O four minus two, M N O four minus two में कॉन्फ़िगरेशन कौन सा होता है, electro sorry hybrid state D three S होती है, और डी थ्री एस के अंदर आपके पास स्ट्रक्चर जो होगा टेट्राहेड्रल होगा, तो ये भी ऑप्शन नहीं होगा, इसलिए आपके पास कौन सा आंसर फर्स्ट वाला आ जाएगा, ठीक है बेटा।
नेक्स्ट पैराग्राफ फोर्थ आपको पूछा गया गया है सेवंथ वाला प्रॉब्लम, विच इज मिथेनाइड, ठीक है ना। यहाँ पे क्या दे रखा है, मिथेनाइड कौन सा है, ठीक है ना। मिथेनाइड का मतलब वाटर के साथ रिएक्शन करने पे क्या देना चाहिए, मिथेन देना चाहिए। मतलब इसको अगर मैं वाटर के साथ रिएक्शन कराऊं ना तो सी ए ओ एच का होल ट्वाइस प्लस साथ में क्या बन जाएगी, एसिटाइलिन मिल जाएगी, ठीक है ना। तो ये आंसर नहीं हो सकता। सेकेंड, मैग्नीशियम कार्बाइड को वाटर के साथ रिएक्शन कराओगे तो क्या बन जाएगा, प्रोपाइन मिलेगा, तो ये भी नहीं हो सकता। एल्यूमिनियम कार्बाइड को वाटर के साथ रिएक्शन करोगे ना तो ध्यान देना बेटा मिथेन गैस मिलेगी भाई, इसलिए एल्यूमिनियम कार्बाइड क्या एक मिथेनाइड है। आंसर नंबर कौन सा आएगा, थर्ड वाला आ जाएगा। Next, product of hydrolysis of magnesium carbide. अब ये बताया मैग्नीशियम कार्बाइड के हाइड्रोलाइसिस का प्रोडक्ट कौन सा होता है, प्रोपाइन होता है। आंसर फर्स्ट आ जाएगा, ठीक है। अब देखिए मल्टीपल चॉइस प्रॉब्लम देखते, ठीक है ना। मल्टीपल चॉइस प्रॉब्लम में यहां पे क्या दे रखा है, consider the following two reaction. आपको दो रिएक्शंस दे रखी है, उन रिएक्शंस के अनुसार आपको बताना है कौन से स्टेटमेंट करेक्ट होंगे। C D plus two, C S three N H two. C D plus two का कोऑर्डिनेट नंबर आपके पास कौन सा होता है, टू। कोऑर्डिनेट नंबर टू होगा तो यहाँ पे आपके पास क्या बन जाएगा, एक तरह से coordinate C D plus two coordinate four होता है, सॉरी, तो ये वाला आपके पास कॉम्प्लेक्स बन जाएगा। सेम इसके अंदर भी ये वाला बाइडेंटेड लिगेंड, जबकि ये वाला आपके पास क्या है, मोनोडेंटेड लिगेंड। बाइडेंटेड लिगेंड के अंदर जाहिर सी बात है क्लेट रिंग बन जाएगी, तो यहाँ पे आपके पास सी डी प्लस टू के साथ इस जगह के साथ आपके पास क्या बन जाएगी, क्लेट रिंग बन जाएगी, ठीक है ना। और क्लेट रिंग जो है वो ज्यादा स्टेबल हो जा होती है नॉर्मल ओपन स्ट्रक्चर के बजाय, ठीक है। पहला प्रॉब्लम क्या कह रहा है, पहला ये कह रहा है कि delta G naught two is more negative than delta G naught one. Simple सी बात है, इसके अंदर क्लेट रिंग बन रही है और क्लेट रिंग बन रही है तो रिएक्शन स्पॉन्टेनियस ज्यादा होगी, स्टेबल प्रोडक्ट बनेगा, स्पॉन्टेनियस ज्यादा होगी, इसका मतलब डेल्टा जी की वैल्यू ज्यादा नेगेटिव होगी एज कंपेयर टू ऊपर वाले के मुकाबले में। पहला ऑप्शन क्या होगा, सही हो जाएगा। सेकंड क्या कह रहा है, सेकंड ये कह रहा है ए इज ऑप्टिकली इनएक्टिव, ठीक है। ए वाला जो कंपाउंड है ना, यहाँ पे आपका C D plus two square planar geometry रखता है, ठीक है ना। स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री के अंदर सिंपल सी बात है, ये वाला पूरा प्लेन ऑफ सिमेट्री यहाँ पे मौजूद होगी और प्लेन ऑफ सिमेट्री मौजूद होगी, इसका मतलब ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ठीक है। सेकंड वाली बात भी सही है। थर्ड वाली बात क्या कह रहा है कि बी इज ऑप्टिकली एक्टिव. कैसे, देखो यहाँ पे स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री है तो पूरी की पूरी क्या आएगी, प्लेन ऑफ सिमेट्री आएगी, और प्लेन ऑफ सिमेट्री आएगी इसका मतलब क्या होगा, ऑप्टिकली इनएक्टिव। तो थर्ड वाला आंसर गलत हो जाएगा, इन्होंने उल्टा दे रखा ऑप्टिकली एक्टिव ही ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। Formation of K two is greater than formation of K one. देखो ये वाली रिएक्शन स्पॉन्टेनियस ज्यादा है, फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा प्रोसीड होगी, इसलिए के टू की वैल्यू जो है वो के वन के मुकाबले में क्या होगी, ज्यादा। तो फोर्थ वाली बात क्या है, सही है। तो इसका करेक्ट आंसर आएगा वन कॉमा टू कॉमा फोर, ठीक है भाई।
Next problem, the complex CO SCN whole twice CN NH3 whole four Cl exhibit. इसके बारे में बताना क्या क्या एग्जिबिट करता है, ठीक है। पहला, सबसे पहले आयोनाइजेशन आइसोमर एग्जिस्ट करता है, यस कर सकता है, क्योंकि Cl माइनस है और SCN माइनस है, ये आपस में एक्सचेंज हो सकते हैं, तो आयोनाइजेशन आइसोमर शो करता है। सेकंड, एक ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करता है क्या, ठीक है। तो यहाँ पे कोऑर्डिनेशन नंबर 6 में M A two B four type का स्ट्रक्चर, या फिर इसको ऐसे भी लिख सकते हैं M A four B two type का स्ट्रक्चर, ठीक है। तो इसके पेयर अगर आप पॉसिबल बनाते हो, यहाँ पे बी बी आ गया, ठीक है, तो ए ए ए ए और यहाँ पे बी बी एक्सचेंज करो, तो यहाँ पे ए ए आ गया, यहाँ पे ए बी आ गया, यहाँ पे ए बी आ गया, तो यहाँ पे दो पॉसिबिलिटीज आ रही है, और अगर दो पॉसिबिलिटी ये आ रही है, इसका मतलब ये वाला ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करेगा। तो ये सेकंड भी बात सही है। ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में शो करेगा क्या? ऑप्टिकल आइसोमरिज्म के लिए कंडीशन क्या है कि कम से कम एक ऑप्टिकली एक्टिव होना चाहिए। ए ए आपके पास क्या है, सेम आ रहा है, इसका मतलब ये ऑप्टिकली इनएक्टिव। यहाँ पे भी ए सेम ऑप्टिकली इनएक्टिव, दोनों ही ऑप्टिकली इनएक्टिव है, तो आपका पीपीएल के प्रति रोटेशन बिहेवियर जो है वो डिफरेंट नहीं होगा, सेम होगा, सेम होगा, जिसका मतलब ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में शो नहीं करेगा। तो ये वाली बात जो है ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में क्या शो करेगा, ये बात गलत हो जाएगी, ठीक है ना। लिंकेज आइसोमर, लिंकेज आइसोमर के लिए कंडीशन क्या है कि वहां पे आपके पास क्या होना चाहिए, एम्बिडेटेड लिगेंड होना चाहिए। एससीएन जो है वो क्या होता है, एम्बिडेंटेड लिगेंड, इसमें डोनर एटम सल्फर भी हो सकता है, नाइट्रोजन भी हो सकता है, इसलिए ये लिंकेज आइसोमर शो करेगा। तो इसका आंसर जो होगा वन कॉमा टू कॉमा फोर्थ वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला प्रॉब्लम क्या कह रहे हैं, which complex species do not exhibit geometrical isomer. आपको बताना कौन सा ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करता है, not geometrical isomer and only have two stereo isomer. आपको यह भी ध्यान रखना कंडीशन में कि इसके अंदर आपके पास क्या होना चाहिए, टू स्टीरियो आइसोमर होना चाहिए और साथ ही साथ ज्योमेट्रिकल आइसोमर में शो नहीं करना चाहिए। पहली वाली बात करें, ईडीटीए जो होता है वो क्या होता है, हेक्साडेंटेड लिगेंड होता है। अ, तो हेक्साडेंटेड लिगेंड है, तो कोबाल्ट में हेक्साडेंटेड लिगेंड जब भी आए तो केवल एक ही स्ट्रक्चर पॉसिबल होगी, पूरा हिंज स्ट्रक्चर बनेगा और एक ही पॉसिबिलिटी बनेगी, तो इसका मतलब एक और उसके साथ में क्या होगी, इसकी मिरर में जाएगी। और ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो करने का सवाल ही पैदा नहीं होता क्योंकि वहां पे लिगेंड्स फिक्स्ड है, ठीक है। तो ये ज्योमेट्रिकल आइसोमर शो नहीं करेगा, इसकी कंडीशन फुलफिल होगी। दूसरी बात, ये वाला ऑप्टिकली एक्टिव होगा और साथ ही साथ इसकी मिरर में जाएगी, तो इसका मतलब इसमें दो स्टीरियो आइसोमर आएंगे, तो आंसर नंबर फर्स्ट हो जाएगा। सेकंड, सेकंड वाली बात क्या है, पीटी यहाँ पे कितने दे रखा है, प्लस टू में, जो भी ये पीटी प्लस टू में, और पीटी प्लस टू में ध्यान रखना कोऑर्डिनेट नंबर चार यहाँ पे है ये, और इसका स्ट्रक्चर जो होगा सिंपल सी बात है स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर होगा, और स्क्वायर प्लेनर स्ट्रक्चर होगा तो यहाँ पे ये सवाल ही पैदा नहीं होता कि भाई स्टीरियो ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में शो करे, क्योंकि यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही है, और अगर प्लेन ऑफ सिमेट्री आ रही है तो ऑप्टिकली इनएक्टिव होगा। हमको ऑप्टिकली इनएक्टिव नहीं कराना, यहाँ पे ज्योमेट्रिकल आइसोमर एग्जिस्ट नहीं करना चाहिए। यहाँ पे ज्योमेट्रिकल आइसोमर जो है एग्जिस्ट करने की पॉसिबिलिटी रहती है, क्योंकि ये वाला आपके पास डिफरेंट आ रहा है। दूसरी बात, only two stereo isomer, stereo isomer ये ऑप्टिकली एक्टिव है ही नहीं, तो स्टीरियो आइसोमर हो ही नहीं सकता, ठीक है, सॉरी ऑप्टिकल आइसोमर हो ही नहीं सकता। आगे वाली बात करें अपन, यहाँ पे ये वाला एम, यहाँ पे ए ए टू दे रखा है और साथ में ये बी बी दे रखा है, ठीक है, ऐसा स्ट्रक्चर दे रखा है, ठीक है। पहला इसका ये वाला सिमेट्रिकल है, ए सी सी रेजोनेंस के कारण क्या होगा, सिमेट्रिकल होगा भी, ठीक है। इसके स्ट्रक्चर पॉसिबल स्ट्रक्चर बनाने की कोशिश करते, यहाँ पे ए ए आ गया, ठीक है, और यहाँ पे भी क्या आया ए ए, और इस जगह पे आपके पास क्या आएगा बी बी, ठीक है ना। इनको एक्सचेंज करने का कोई फायदा होना नहीं, कोई नई ज्योमेट्री आएगी नहीं, तो यहाँ पे ज्योमेट्रिकल आइसोमर होगा ही नहीं, तो इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर भी एग्जिस्ट नहीं करेगा। दूसरी बात, ये वाला ऑप्टिकली एक्टिव है, और अगर ऑप्टिकली एक्टिव है तो इसकी मिरर इमेज को भी कंसिडर करना पड़ेगा, और मिरर इमेज को कंसिडर करोगे तो आपके पास स्टीरियो आइसोमर कितने आएंगे, दो, तो आपका आंसर थर्ड वाला भी हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं, अगला वाला क्या कह रहा है, P T N O two ox gly, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, यहाँ पे तो आपके पास क्या है, यहाँ पे एन ओ टू है और साथ ही ऑक्स है, यहाँ पे ग्लाई है, तो यहाँ पे एक तरह से एम ए ए आ गया और यहाँ पे क्या आएगा बी बी आ गया, या फिर ऐसे कह सकते हैं एम ए ए हो गया, और दूसरा यहाँ पे ग्लाइसिनेटो में एक तरह से सी डी ले सकते हो आप, ठीक है ना। और ये वाला फ्लेक्सीडेंटेड लिगेंड की तरह बिहेव करेगा, तो अब यहाँ पे इसको ए टू कंसिडर कर सकते हैं, ठीक है ना, या फिर इसको ई एफ कंसिडर करते, कर सकते हैं, ठीक है। तो अब इसमें तो सिंपल सी बात है, इसके अंदर आपके पास क्या होगा, ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म एक तरह से शो हो जाएगा, और ज्योमेट्रिकल आइसोमरिज्म शो हो जाएगा तो इसका मतलब क्या है कि ये वाला जो है ये ऑप्शन में नहीं आएगा, तो इसका आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, फर्स्ट एंड थर्ड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है बेटा। नेक्स्ट प्रॉब्लम क्या कह रहा है, consider the following two carbonyl compound TCCO6 NbCO6 minus, ठीक है ना। आपको बताना incorrect statement for the given carbonyl compound, in carbonyl compound के लिए इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, ठीक है ना। पहला क्या कह रहा है, TCCO6 plus act as reducing agent whereas NbCO6 minus act as oxidizing agent. पहले चेक कर लेते, सबसे पहले EN की वैल्यू निकालते हैं, इसके लिए EN की वैल्यू देखते हैं। यहाँ पे EN की वैल्यू जो आएगी, टीसी का एटॉमिक नंबर होता है 43, प्लस वन आ रहा है तो मतलब माइनस वन, प्लस इलेक्ट्रॉन्स जो आ रहे हैं टोटल 12 आ रहे हैं, इसकी वैल्यू आएगी आपके पास 54 के बराबर, ठीक है। तो इसकी EN की वैल्यू 54, सेम इसके लिए इसका होता है 41, प्लस एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा ऐड हो गया, प्लस ट्वेल्व। यहाँ पे भी ई एन की वैल्यू कितनी आ रही है, 54, ठीक है। दोनों के अंदर ई एन की वैल्यू आपके पास 54 आ रही है, मतलब नोबल गैस का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन को फॉलो करा है, मतलब ना तो रिड्यूसिंग एजेंट की तरफ बिहेव करेगा, ना ही ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरफ बिहेव करेगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट क्या करा, रिड्यूसिंग एजेंट और ऑक्सीडाइजिंग सरासर गलत हो गया। सेकंड क्या करा, act as reducing agent oxidising agent, ये भी गलत हो गया। थर्ड वाला देखो, इन दोनों में अगर सिनर्जी बॉन्डिंग की बात करें ना तो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसमें ज्यादा है, और इलेक्ट्रॉन डेंसिटी इसमें ज्यादा है तो इसमें सिनर्जी बॉन्डिंग क्या होगी, ज्यादा। आगे क्या कर रहा है, NBC bond order in is stronger than TC bond order in this, ठीक है ना। तो बॉन्ड ऑर्डर एनबीसी, एनबीसी में बॉन्ड ऑर्डर आपके पास क्या है, जाहिर सी बात है सिनर्जी बॉन्डिंग इसके अंदर ज्यादा होगी तो मेटल कार्बन बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा, ज्यादा होगा, बॉन्ड स्ट्रेंथ ज्यादा होगी, तो मतलब ये वाला थर्ड स्टेटमेंट क्या होगा, सही हो जाएगा। फोर्थ वाला CO bond order is greater than this, actually में क्या होगा, इसके अंदर सिनर्जी बॉन्डिंग ज्यादा होगी, इस वजह से सीओ की बॉन्ड लेंथ बढ़ जाएगी, और सीओ की बॉन्ड लेंथ बढ़ेगी तो सीओ का बॉन्ड ऑर्डर कम हो जाएगा, तो ये वाला ऑप्शन जो है वो आपके पास क्या होगा, गलत हो जाएगा। तो अब पूछा क्या गया है कि इनकरेक्ट स्टेटमेंट बताना है, तो सिंपल सी बात है, इनकरेक्ट स्टेटमेंट कौन कौन से आएंगे आपके पास, एक तो फर्स्ट वाला आ जाएगा, एक सेकंड वाला आ जाएगा, एक आपके पास कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है भाई। Next problem, consider the following reaction of complex A and B and C. आप पास ए बी सी की कॉम्प्लेक्स की रिएक्शन दे रखी है। पहला प्रॉब्लम क्या करे, AgCl जो है ना एक मोल बन रहा है, तो मतलब काउंटर आयन में Cl minus कितना होना चाहिए, एक होना चाहिए। कोबाल्ट यहाँ पे किसमें दे रखा है, प्लस थ्री में दे रखा है, तो कोऑर्डिनेट नंबर कितना होगा, छह। तो ए जो कंपाउंड होगा कोबाल्ट है, NH3 कितने टाइम्स ले लिया अपन ने, फाइव टाइम्स ले लिया, और यहाँ पे Cl बाहर की तरफ एक रखना है, तो एक Cl क्या रहेगा, अंदर की तरफ रहेगा, ठीक है ना, और बाहर की तरफ आपके पास कितना आएगा, एक Cl आएगा, ठीक है ना, और साथ ही साथ क्या आएगा, Br आ जाएगा। तो ये तो कॉम्प्लेक्स ए हो गया। सेकंड, यहाँ पे दो मोल AgCl चाहिए, अब दो मोल AgCl चाहिए तो इसका मतलब काउंटर एंड में Cl2 कितना होगा, बाहर की तरफ दो। सेम NH3 पूरा का पूरा फाइव अंदर की तरफ रहेगा और यहाँ पे Br अंदर की तरफ आ जाएगा, ठीक है। आगे जरा ध्यान देते, COCl2 Br four NH3 आ रहा है एक्सेस, एक मोल AgCl है भाई, ठीक है ना। तो सिंपल सी बात है, जब एक मोल AgCl लेना है तो इसका मतलब क्या होगा, काउंटर आयन में बाहर एक Cl आएगा, अंदर क्या आएगा CO, बचा हुआ क्या है फोर मोल आपके पास क्या आएगा अमोनिया की, और यहाँ पे Cl एक और बचा हुआ है, और यहाँ पे आपके पास क्या है Br। तो ये तो हमने एबीसी कॉम्प्लेक्स के बारे में बता दिया, ठीक है ना। पहला ऑप्शन क्या कह रहा है, आपको बताना है, करेक्ट स्टेटमेंट बताना है इसके अंदर। Compound A and B are ionization isomer, check करते हैं आयनाइजेशन आइसोमर, इसमें बी आर और Cl, Br बाहर है इसके अंदर, Br आपके पास अंदर है, तो सिंपल सी बात, एक दूसरे के क्या होंगे, आयनाइजेशन आइसोमर। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। Second, the molar conductivity of compound A and B are almost same. देखो इसके अंदर नंबर ऑफ आयंस तीन बनेगा और इसके अंदर भी नंबर ऑफ आयंस तीन बनेंगे, तो दोनों के अंदर नंबर ऑफ आयंस बराबर बन रहे, इसका मतलब दोनों की मोलर कंडक्टिविटी वैल्यू क्या आएगी, ऑलमोस्ट सेम आएगी। थर्ड वाला, compound ABC do not exhibit geometrical isomer. देखो ये वाला ज्योमेट्रिकल आइसोमर एग्जिबिट नहीं करेगा, ये भी नहीं करेगा, लेकिन सी वाला कर लेगा, क्योंकि M A four B C type का कंपाउंड है, तो इसमें डिफरेंट पेयर बन जाएंगे। इसका मतलब क्या होगा, ये वाला जो है सी वाला ज्योमेट्रिकल आइसोमर एग्जिबिट नहीं करेगा, सी वाला ज्योमेट्रिकल आइसोमर एग्जिबिट करेगा, तो ये वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया, ठीक है। फोर्थ वाला ऑर्डर ऑफ सीएफएसी, देखो यहाँ पे दोनों में अमोनिया अमोनिया सेम आ रही है, इसमें अमोनिया कम आ रही है, तो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड कम है, कम है इसका मतलब सबसे कम सीएफएसी की वैल्यू किसकी आएगी, सी की आएगी। इन दोनों में देखा जाए यहाँ पे क्लोरीन आ रहा है लिगेंड में, यहाँ पे ब्रोमीन आ रहा है। क्लोरीन की सीएफएसी की वैल्यू Cl माइनस की क्या होती है, ज्यादा होती है as compare to Br minus के मुकाबले में, मतलब ए की सीएफएसी की वैल्यू क्या आएगी, बी के मुकाबले में क्या आएगी, ज्यादा। तो सीएफएसी का मान यहाँ पे क्या होगा, सही हो जाएगा। तो इसका आंसर जो होगा वो कौन सा होगा, one comma two comma fourth answer आ जाएगा, ठीक है भाई। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं। देखो which one of the following statement is are false, आपको बताना फॉल्स स्टेटमेंट। तो पहले सही कौन कौन से ये चेक करते हैं। The weak ligands like F minus Cl minus O S minus usually low spin complex, गलत बात है भाई। एक्चुअली में क्या होता है, ये तो पेयरिंग नहीं कराते, और पेयरिंग नहीं कराए तो क्या होंगे, हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होंगे। तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। Second, the strong field ligand C N minus N H two minus generally high spin complex, ये जस्ट उल्टा कह रहा है। स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड तो क्या कराते हैं, पेयरिंग कराते, तो ये जनरली क्या होते हैं, लो स्पिन कॉम्प्लेक्स होते हैं, ठीक है ना। तो ये स्टेटमेंट गलत हो गया। अगला वाला क्या करे, F E F six minus three high spin complex, ये बात सही है भाई। क्यों? क्योंकि एफ क्या है, वीक फील्ड लिगेंड, तो पेयरिंग नहीं करे तो हाई स्पिन कॉम्प्लेक्स होगा। और N I C O four is high spin complex, ये बात गलत भाई। N I C O, C O जो है वो स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, तो अंदर आपके पास एन ए के अंदर डी एट एस टू है, तो एस के इलेक्ट्रॉन को भेज देता है किसके अंदर, डी के अंदर, तो बेसिकली लो स्पिन कॉम्प्लेक्स होता है। तो ये वाली बात आपके पास क्या होगी, गलत। आपको पूछा गया फॉल्स स्टेटमेंट पूछा गया, तो फॉल्स कौन कौन सा आएंगे, एक तो फर्स्ट आ गया, एक सेकंड आ गया और दूसरा फोर्थ वाला। तो इसका आंसर आएगा one comma two comma fourth answer आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम, अगला क्या कह रहे हैं, which of the following statement is true about the complex. इस कॉम्प्लेक्स के अबाउट आपको ट्रू स्टेटमेंट बताना है, ठीक है। कौन कौन से हो सकते हैं, देखो सबसे पहले तो इसमें ज्योमेट्रिकल आइसोमर के बारे में पूछा, थ्री ज्योमेट्रिकल आइसोमर बना देते हैं।
एम ए थ्री है, ये बी टू है और सी है, ठीक है ना। ए ए ए और बी बी और यहाँ पे क्या आएगा सी, पेयर बना दीजिए। पहला पेयर ये वाला हो गया। दूसरा हम क्या करते हैं, यहाँ पे ए को यथावत, इन दोनों को एक्सचेंज कर ले तो यहाँ पे क्या आएगा बी बी और यहाँ पे क्या आएगा एक तरह से ए सी आएगा। इन दोनों को भी तो आपस में एक्सचेंज कर ले तो ए बी और यहाँ पे भी क्या आएगा ए बी और यहाँ पे क्या आएगा ए सी। तो इसके अलावा कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। तो यहाँ पे ज्योमेट्रिकल आइसोमर कितना आएँगे तीन। तो पहला स्टेटमेंट क्या हो गया सही हो गया। Second, only one space isomer is optically active and remaining are inactive. देखो ये वाला जो है ऑप्टिकली इनएक्टिव है क्योंकि ये दोनों सेम आ रहे हैं, इन दोनों में भी सेम आ रहे हैं ऑप्टिकली इनएक्टिव, इन दोनों में ये दोनों पेयर सेम आ रहे हैं, ये भी क्या होगा ऑप्टिकली इनएक्टिव। हमको पूछा गया कि, कि एक ऑप्टिकली एक्टिव है, गलत है, एक भी इसके अंदर क्या नहीं होगा ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। यहाँ पे टोटल फोर स्पेस आइसोमर, क्या पूछा है कि चार स्पेस आइसोमर है। चार स्पेस आइसोमर कब होते हैं, जब इसमें से कोई ना कोई एक ऑप्टिकली एक्टिव होता। यहाँ पे कोई ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है तो टोटल स्पेस आइसोमर तीन ही होंगी। ये वाला स्टेटमेंट भी गलत हो जाएगा। अगला कहते हैं magnetic moment of the complex. देखो सबसे पहले आप क्या करोगे, इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट निकालोगे सीआर की, ठीक है ना। तो यहाँ पे सीआर की जो ऑक्सीडेशन स्टेट आएगी ना वो प्लस थ्री आएगी, ठीक है। तो सीआर प्लस थ्री में डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन रखता है और डी थ्री कॉन्फ़िगरेशन one two three, unpaired electron तीन आ रहे, और अगर अनपेड इलेक्ट्रॉन तीन आ रहे तो इसका मतलब मैग्नेटिक मोमेंट की वैल्यू 3.89 के बराबर। तो इसका आंसर कौन सा आएगा, फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है। मतलब आपको करेक्ट स्टेटमेंट पूछा है ना, तो करेक्ट स्टेटमेंट है वन एंड फोर्थ आपका क्या होगा, करेक्ट स्टेटमेंट हो जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम देखते हैं, eighth problem. In the test of nitrate ion the dark brown ring complex is form which is true for. देखो ब्राउन रिंग टेस्ट देते हैं ना अपने पास नाइट्रेट आयन के अंदर, तो ये वाला कॉम्प्लेक्स बनता है brown ring complex, F E H two whole five, यहाँ पे एनओ और यहाँ पे क्या आएगा एस ओ फोर, जिसके अंदर एनओ जो होता है एनओ पॉजिटिव की फॉर्म होता है और एफ ई की ऑक्सीजन कितनी होती है प्लस वन होती है, ठीक है। पहला क्या कह रहे हैं, the colour of colour is due to charge transfer, ये बात सही है। यहाँ पे मेटल टू लिगेंड, ध्यान रखना metal to ligand charge transfer होता है। यहाँ पे आपके पास एफ ई प्लस वन में है और एनओ इलेक्ट्रॉन पेयर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे सिनर्जी बॉन्डिंग होती है, तो metal to ligand charge transfer होता है और कलर का कारण यहाँ पे क्या है, charge transfer. Second, iron and NO both है पॉजिटिव चार्ज, हमने बता दिया एफ ई प्लस वन में है और एनओ भी प्लस वन में होता है, तो सेकंड वाला भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ठीक है। थर्ड वाला, the complex can be represented as F E H two whole five NO positive. तो सिंपल सी बात है, एस ओ फोर क्या है माइनस टू के अंदर, तो ये वाला क्या होगा प्लस टू के अंदर, तो ये वाली बात भी क्या है सही, ठीक है। Iron has plus two oxidation state, गलत बात। आयरन का मैंने क्या बताया ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी होती है प्लस टू वन होती है यहाँ पे, लेकिन इन्होंने क्या बता रखा है प्लस टू है, ये बात क्या हो गई गलत। तो इसका आंसर कौन सा वन कॉमा टू कॉमा थ्री आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई।
नेक्स्ट चलते the correct order of thermal stability. देखो थर्मल स्टेबिलिटी में आपको ये तो पता ही है कि पॉलीएटोमिक, पॉलीएटॉमिक हो तो टॉप टू बॉटम जाने पे थर्मल स्टेबिलिटी क्या होती है, बढ़ जाएगी। तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट सही। मोनोएटॉमिक में टॉप टू बॉटम जाने पे क्या होगी, घट जाएगी। सेकंड वाली बात सही, ये भी एच माइनस क्या मोनोएटॉमिक है, इसमें भी क्या होगी, घट जाएगी। और सी एल माइनस मोनोएटॉमिक है, इन्होंने बढ़ती हुई बताई, ये वाली बात क्या हो जाएगी, गलत हो जाएगी। इसका आंसर कौन सा आएगा, वन कॉमा टू कॉमा थ्री वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट प्रॉब्लम, यहाँ पे क्या है, hydrogen react with a metal, hydrogen है किसी मेटल के साथ रिएक्शन करता है और क्या बनाता है, आयनिक हाइड्राइड बनाता है। B metal A gives brick red colour, यहाँ पे एक वर्ड है ब्रिक रेड कलर, ठीक है ना, with the Bunsen flame. Brick red colour आपको मालूम होना चाहिए, beryllium, magnesium, calcium, strontium and barium, ठीक है ना। यहाँ पे बेरिलियम और मैग्नीशियम फ्लेम टेस्ट नहीं देता, इसको याद रखने का तरीका बीसी है, ठीक है ना। कैल्शियम ब्रिक रेड कलर देता है फ्लेम टेस्ट में, ये एप्पल ग्रीन कलर देता है, ठीक है ना, एप्पल ग्रीन, जबकि ये वाला जो है बेरियम क्रिम्सन रेड देता है। हमको क्या पूछा गया है कि ब्रिक रेड कलर, और ब्रिक रेड कलर मतलब कैल्शियम, तो यहाँ पे ये तय होगा कि यहाँ पे क्या होगा, कैल्शियम होगा, ठीक है। आगे the hydride form is called, calcium की हाइड्रोजन के साथ रिएक्शन करोगे तो क्या बनेगा, सी ए एच टू बन जाएगा। क्या बन जाएगा बड़ा, C H two, calcium hydride, ठीक है। आगे क्या कह रहा है कि अगर मैं इसको the compound on treating with water, अगर मैं इसको वाटर के साथ रिएक्शन करूँगा ना, वाटर के साथ, तो सिंपल सी बात क्या बनती है, यहाँ पे सी ए ओ एच का होल ट्वाइस बन जाएगा, प्लस साथ में क्या बन जाएगा, हाइड्रोजन गैस लिबरेटेड हो जाएगी, ठीक है ना। आइडेंटिफाई ए बी सी, ये वाला सी कंपाउंड, देखो ऑप्शन देखो, ए इज कैल्शियम, पहली बात सरासर सही, ए कैल्शियम है। बी क्या C H two, B C H two, ये भी बात सही है। और सी क्या है, सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड, ये भी बात सही है। जबकि C C S C two O four नहीं है, तो फोर्थ ऑप्शन गलत हो जाएगा। इसका आंसर कौन सा आएगा बेटा, वन कॉमा टू कॉमा थ्री वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। Next, which of the following statement are correct, ठीक, पहला क्या कह रहा है, KOH is strong, less strong alkali than NaOH। आपको मालूम है टॉप टू बॉटम जाने पे हाइड्रोक्साइड का बेसिक कैरेक्टर क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। यहाँ पे उल्टा बोल रखा है, KOH less है, KOH ज्यादा स्ट्रॉन्गर बेस होता है, तो फर्स्ट वाला स्टेटमेंट क्या हो गया, गलत हो गया। Second, milk of magnesia is the aqueous solution of MgOH का होल ट्वाइस, ये भी बात गलत है। बेसिकली मिल्क ऑफ मैग्नीशिया जो होता है ना, वो क्या होता है, वो बेसिकली सस्पेंशन होता है किसका, MgOH का होल ट्वाइस का। Mg plus two are not precipitate with the addition of NH4OH, NH4OH in the presence of NH4OH। यहाँ पे ये वाला स्टेटमेंट क्या है, एकदम सही, नॉट प्रेसिपिटेट लिखा हुआ है। बेसिकली Mg प्लस टू जो है ना, वो प्रेसिपिटेट होता है with the help of HPO4 minus two, साथ में NH4OH। तो इसमें पीपीटी बनती है Mg NH4 और यहाँ पे आपके पास क्या आएगा HPO4, ठीक है ना, HPO4, HPO4 minus two, Mg plus two, तो यहाँ पे बेसिकली PO4 की पीपीटी आएगी। इसकी व्हाइट पीपीटी बनती है। कौन सी पीपीटी बनती है? व्हाइट पीपीटी। तो इन्होंने बोला है कि इसके साथ पीपीटी नहीं देता, तो ये बात सही है, नॉट है, इसके लिए अपन को ये वाला लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। अगला CaO2 is less stable, O2 minus two जो है ना वो क्या है, वो पॉलीएटॉमिक है, और पॉलीएटॉमिक में टॉप टू बॉटम जाने पे थर्मल स्टेबिलिटी क्या होगी, बढ़ेगी। इन्होंने उल्टा कह रहा है कि लेस स्टेबल है, तो ये बात क्या होगी, गलत। तो इलेवंथ का आंसर कौन सा आएगा, थर्ड वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट देखो BE and AL show diagonal relationship. Beryllium और एल्यूमिनियम की प्रॉपर्टीज ऑलमोस्ट सेम होती है। क्यों होती है? क्योंकि इसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम होती है, आयनिक रेडियस ऑलमोस्ट सेम होती है, सिमिलर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फिगरेशन, ये भी बात गलत है, और मेटालिक कैरेक्टर सिमिलर नहीं होता। तो इसका आंसर कौन सा आएगा, वन एंड सेकंड आ जाएगा। Next, which of the following pairs of the compound does not exist in the aqueous solution. Aqueous solution में एक साथ एग्जिस्ट नहीं करते, क्यों नहीं करते? देखो कौन कौन नहीं करते, SnCl2, HgCl2, ठीक है ना। ये वाला ऑक्सीडाइज होगा SnCl4 में, और ये वाला क्या होगा, रिड्यूस होगा Hg2Cl2 में आ जाएगा, ठीक है ना। मतलब ये वाला जो है एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे क्योंकि इसके बीच में रिएक्शन हो जाएगी। तो कौन सा युग्म अस्तित्व में नहीं रहता, तो ये युग्म अस्तित्व में रहेगा। सेकंड वाला देखो, सेकंड वाले में NaOH है, OH माइनस HCO3 minus के बीच में रिएक्शन होगी, क्योंकि OH माइनस H plus को लेगा तो यहाँ पे H2 आ जाएगा और यहाँ पे क्या आएगा CO3 minus two, तो इन दोनों के बीच में भी रिएक्शन होगी, इसलिए ये दोनों एक साथ एग्जिस्ट नहीं करते। तीसरे वाले देखो BaCl2 दे रखा है, BaCl2 और Na2SO4 के साथ रिएक्शन कराओगे ना तो यहाँ पे BaSO4 की पीपीटी बन जाएगी, तो एक्वस सॉल्यूशन से BaSO4 हट जाएगा, हट जाएगा तो एक साथ एग्जिस्ट नहीं कर पाए। K2CO3 और NaOH, हाँ ये कर सकता है क्योंकि CO3 minus two and OH minus का आपस में कोई ज्यादा लेना देना नहीं, और साथ में यहाँ पे पीपीटी का भी फॉर्मेशन नहीं हो पाएगा, इसलिए ये वाले एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो आंसर में ये वाला नहीं आया, आपको पूछा गया गया है नॉट एग्जिस्ट, तो ये तीनों एग्जिस्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। 14 कौन से कंपाउंड कोवेलेंट है ये बताना है आपको, ठीक है ना। LiCl कोवेलेंट होता है, BO कोवेलेंट होता है, LiF आयनिक होता है भाई, ठीक है ना, LiF आयनिक होता है। AlCl3, वैसे AlCl3 एनहाइड्रस फॉर्म में तो क्या होता है कोवेलेंट होता है, लेकिन यहाँ पे 6H2 आ गया तो हाइड्रस फॉर्म में, हाइड्रस फॉर्म में क्या होता है आयनिक होता है भाई, ठीक है। तो फोर्थ आ जाएगा, इसका answer 1 second and fourth. Next problem the complex, यहाँ पे ये कॉम्प्लेक्स दे रखा है, इसके बारे में बताना है क्या। सबसे पहले यहाँ पे जरा ध्यान दे सी आर प्लस थ्री पे, ठीक है ना, तो सी आर प्लस थ्री, तो सी आर प्लस थ्री का कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा डी थ्री, और डी थ्री में अनपेड इलेक्ट्रॉन कितने आएंगे 3 आएंगे, ठीक है ना। अनपेड इलेक्ट्रॉन से C R plus three green colour का कंपाउंड होता है, ठीक है। डायामैग्नेटिक गलत हो गया, ग्रीन कलर का कंपाउंड बात सही है, पैरामैग्नेटिक होता है। कोऑर्डिनेशन आइसोमर शो करता है क्या, जाहिर सी बात है दो कोऑर्डिनेशन स्पेयर आ रहे हैं तो इसको दोनों को आपस में एक्सचेंज कर सकते हो, तो ये वाला कोऑर्डिनेशन आइसोमरिज्म एग्जिस्ट करेगा इसके अंदर। तो कौन सा आएगा, 2 थर्ड एंड फोर्थ वाला आ जाएगा, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, which of the following show optical isomerism, आपको बताना है कौन सा ऑप्टिकल आइसोमरिज्म शो करेगा, ठीक है। सबसे पहले ये वाला की बात करते हैं, तो यहाँ पे M A three B three आ रहा है, ठीक है। M A three B three में पेयर बनाओगे A A A B B and B, दो दो के पेयर बना दिए, ठीक है ना। आपस में एक्सचेंज करो तो इसको कर लोगे तो यहाँ पे ए बी, ये वाला भी ए बी और ये भी क्या आएगा ए बी, ठीक है ना। तो इसके अंदर क्या आ रहा है, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव और ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, क्योंकि पेयर सेम आ रहा है तो प्लेन ऑफ सिमेट्री होगी। तो ये वाला ऑप्टिकली एक्टिव नहीं है तो इसमें प्रकाश समय होता है, ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में एग्जिस्ट नहीं करेगा। दूसरा वाला जो है M A A three type का है, और ये तो बहुत स्टैंडर्ड है कि जब भी M A A three type आए तो ये ऑप्टिकली इनएक्टिव, ऑप्टिकली एक्टिव होता है, तो ये ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में एग्जिस्ट करेगा। अच्छा, इसमें भी क्या होगा, अगर एम ए ए टू वाला टाइप का आ जाए ना, ए टू टाइप का, तो इसके अंदर आपको मालूम होना चाहिए कि जब ए ए को आजू बाजू लेते हैं ना साथ साथ में, तो यहाँ पे आपके पास क्या होता है, ऑप्टिकली एक्टिव मिलता है, और ऑप्टिकली एक्टिव मिलता है तो ऑप्टिकल आइसोमरिज्म में एग्जिस्ट करेगा, ठीक है ना। फिर बाद में फोर्थ वाली बात करते हैं, फोर्थ इस टाइप का है, यहाँ पे एम ए ए ले लिया, दूसरा ए टू ले लिया और बी टू ले लिया, ठीक है ना। तो इसके अंदर देखो ए को हमने क्या किया, यहाँ पे फिक्स कर लिया, ए को हमने फिक्स किया, और यहाँ से क्या आया, ए टू लेते, ए ए सेम ले लिया और बी बी ऑपोजिट में ले लिया, एक पॉसिबिलिटी ये है, ठीक है ना। दूसरी पॉसिबिलिटी क्या है, ए को तो फिक्स कर रखा आपने, तो यहाँ पे क्या ले सकता हूं मैं, ए बी, और यहाँ पे क्या ले सकता हूँ, ए बी ले सकता हूँ, ठीक है ना, ए बी ले सकता हूँ। अब देखो तीसरा कंडीशन ये भी तो हो सकता है कि यहाँ पे हमने क्या लिया, ए ए ले लिया, ठीक है ना, और बी बी के ऑपोजिट के बजाय ए को ऑपोजिट ले लिया और यहाँ पे बी बी ले लिया, ठीक है ना। इसके अंदर तो प्लेन ऑफ सिमेट्री आ जाएगी, ठीक है भाई, और इसके अंदर भी प्लेन ऑफ सिमेट्री आती है। इसके अंदर चेक करें, अगर मैं प्लेन कौन सा लूं, ये वाला प्लेन लूं, यहाँ पे ए और बी ऑपोजिट पे भी, ठीक है ना। अगर मैं इसको ऐसे कट करूं तो इस तरीके से कट करूंगा तो यहाँ पे प्लेन ऑफ सिमेट्री नहीं आएगी, क्योंकि ए की मिरर इमेज ये वाली तो हो जाएगी लेकिन इसकी मिरर इमेज ये वाली नहीं हो पाएगी। इसको अगर ऐसे कट करूं तो भी मिरर इमेज नहीं बन पाएगी, तो ये वाला क्या होगा, ऑप्टिकली एक्टिव होगा, और ऑप्टिकली एक्टिव होगा तो इसका मतलब आपके पास कोई भी एक कंपाउंड अगर ऑप्टिकल एक्टिव होता है इसका मतलब ऑप्टिकल आइसोमरिज्म शो कर लेगा, ठीक है। Next, the compound which show paramagnetic, मतलब आपको बताना है किसके अंदर अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेगा, ठीक है। तो कॉपर प्लस टू में डी नाइन कॉन्फिगरेशन होता है तो इसमें एक अनपेड इलेक्ट्रॉन रहेगा, तो ये पैरामैग्नेटिज्म शो करेगा, ठीक है ना। आगे जेड एन प्लस टू है, जेड एन प्लस टू में डी टेन कॉन्फिगरेशन होगा तो इसमें पैरामैग्नेटिज्म शो नहीं होगा। टी आई प्लस थ्री है, इसके अंदर डी वन कॉन्फिगरेशन होगा तो इसका मतलब ये पैरामैग्नेटिज्म शो करेगा। और एन ओ टू है वो ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज है, ऑड इलेक्ट्रॉन स्पीसीज का मतलब ये पैरामैग्नेटिज्म शो करेगा, तो इसका answer one comma three comma fourth वाला आंसर आ जाएगा, ठीक है।
अब देखो इंटीजर टाइप की प्रॉब्लम क्या, अगर if E N of central metal ion, E N की वैल्यू जो दे रखी है वो कितनी दे रखी है, 36 के बराबर दे रखी है, ठीक है। एटॉमिक नंबर इसमें 26 दे रखा है, एम का एटॉमिक नंबर कितना दे रखा है 26, और सभी को आपको मोनोडेंटेड लिगेंड कंसिडर करना है। नंबर ऑफ मोनोडेंटेड लिगेंड कितने होंगे, तो सिंपल सी बात है 26 है, ठीक है। 26 में से 2 गया कितना होगा 24, ठीक है। अब 24 में कितने जोड़ेंगे 36 आ जाए, तो 12 जोड़ना पड़ेगा, तो नंबर ऑफ लिगेंड कितने हैं 6, क्योंकि एक लिगेंड 2 इलेक्ट्रॉन डोनर होता है, तो नंबर ऑफ लिगेंड 6 आ जाएंगे, तो आंसर 6 हो जाएगा। नेक्स्ट प्रॉब्लम आपको बताना कौन कौन से पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर शो करते हैं, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे कॉपर प्लस वन में आ रहा है, तो कॉपर प्लस वन में डी टेन कॉन्फ़िगरेशन होता है, और डी टेन कॉन्फ़िगरेशन का मतलब क्या होगा डायामैग्नेटिक, तो ये वाला आंसर नहीं आएगा। सेकंड वाला, सेकंड के अंदर यहाँ पे वानाडियम को देखते हैं, तो वानाडियम के अंदर वानाडियम की ऑक्सीजन स्टेट कितनी आ रही है यहाँ पे प्लस थ्री आ रही है, तो देखो माइनस टू प्लस थ्री, ठीक है। स्कैंडियम टाइटेनियम वानाडियम, वानाडियम का कॉन्फ़िगरेशन होता है डी थ्री एस टू, तो इसके अंदर डी टू कॉन्फ़िगरेशन आएगा वी प्लस थ्री के अंदर, और डी टू में दो अनपेड इलेक्ट्रॉन होंगे भाई, तो ये वाला पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर शो करेगा। थर्ड वाला देखते हैं, तो यहाँ पे कोबाल्ट जो आ रहा है ना प्लस थ्री में आ रहा है, cobalt plus three, cobalt plus three का कॉन्फ़िगरेशन कितना होगा, एक तरह से डी सिक्स हो जाएगा, ठीक है, D six, cobalt plus three का कॉन्फ़िगरेशन डी सेवन एस टू, और तीन इलेक्ट्रॉन चला गया तो डी सिक्स। अब देखते हो इसमें यहाँ पे आपके पास क्या आ रहा है, सी एन आ रहा है, तो वो क्या है स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है, और अगर स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो पेयरिंग होगी 1 2 3, यहाँ पे 4 और 5 एंड 6, तो पेयरिंग होगी, तो इसका मतलब अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 0, तो ये वाला क्या नहीं करेगा, पैरामैग्नेटिक, पैरामैग्नेटिज्म शो नहीं करेगा। सेम यहाँ पे आपके पास क्या है, एफ ई जो है वो प्लस टू में भी, ठीक है ना, एफ ई प्लस टू में डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होगा, और डी सिक्स कॉन्फ़िगरेशन होगा तो साथ ही साथ यहाँ पे C N strong field ligand है, और स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड है तो इसका मतलब पेयरिंग होगी, तो यहाँ पे अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जीरो होगा, तो ये भी पैरामैग्नेटिज्म शो नहीं करेगा, ठीक है ना। ये तो सिंपल से स्टैंडर्ड ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स है, और ब्राउन रिंग कॉम्प्लेक्स के अंदर अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन 3 होते हैं भाई, ठीक है, तो इसमें पैरामैग्नेटिक शो करेगा। जीसस सॉल्ट, जीसस सॉल्ट का फॉर्मूला होता है के, यहाँ पे क्या है P T C L three नीटा two C two H four, ठीक है, ये वाला होता है। तो यहाँ पे पी टी प्लस टू है और इसके अंदर तो पेयरिंग हो ही जाएगी, और पेयरिंग हो जाएगी तो इसका मतलब ये वाला डायमैग्नेटिक होगा। Wilkinson catalyst, Wilkinson catalyst rhodium का कॉम्प्लेक्स होता है, रोडियम, ठीक है ना, और साथ ही साथ P P S three whole thrice C L, ये वाला रोडियम प्लस वन का कॉम्प्लेक्स होता है, ठीक है ना। यहाँ पे सिंपल सी बात है, कोबाल्ट के नीचे रोडियम आता है तो प्लस वन है, तो जो कॉन्फ़िगरेशन कोबाल्ट का होगा, कोबाल्ट का कितना होता है डी सेवन एस टू, तो इसका क्या अगर D seven S one pairing हो जाएगी तो डी एट, तो इसमें पेयरिंग से पेयरिंग होगी तो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन नहीं रहेंगे, तो ये वाला पैरामैग्नेटिज्म शो नहीं करेगा। तो इसमें कौन कौन से पैरामैग्नेटिक कैरेक्टर रखेंगे, एक तो सेकंड एंड फाइव, तो टोटल कितने आएंगे बताइए, ऑप्शन दो ऑप्शन आ जाएंगे जिसमें पैरामैग्नेटिज्म शो करेगा, तो इसका आंसर टू आ जाएगा भाई, ठीक है। नेक्स्ट देखिए, यहाँ पे आपको बताना पॉसिबल नंबर ऑफ आइसोमर, मतलब पूरे आइसोमर बताने। तो ये कुछ इस तरीके का है, ये M A A A two B two, ठीक है। पॉसिबल आइसोमर बनाते एम ए ए तो आपके पास फिक्स कर लिया हमने, यहाँ पे ए के ऑपोजिट में ए और बी भी आ गया, ठीक है ना। दूसरी पॉसिबिलिटी हो सकती है यहाँ पे ए ए आ गया, बी के ऑपोजिट में बी आ गया और यहाँ पे ए ए, ठीक है ना। सेम तीसरा ये भी तो हो सकता है, यहाँ पे ए ए, ए के ऑपोजिट में बी और यहाँ पे ए बी, इन दोनों को एक्सचेंज करने का कोई फायदा नहीं होगा भाई, ठीक है। अब देखो ये वाला ऑप्टिकली इनएक्टिव है, ये भी ऑप्टिकली इनएक्टिव है, जबकि ये वाला क्या होगा आपके पास ऑप्टिकली एक्टिव होगा। इसके दो ऑप्टिकली इनएक्टिव और दो ऑप्टिकली एक्टिव, ऑप्टिकली एक्टिव की मिरर इमेज को भी कंसिडर करना पड़ेगा। तो टोटल आइसोमर्स कितने आएंगे आपके पास, चार के बराबर आ जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट इसमें बताना है how many pairs are in which first species have lower ionization energy than the second. आपको ना पहली स्पीसीज की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू लोअर होनी चाहिए सेकंड, ठीक है। चलो नाइट्रोजन एंड ऑक्सीजन में आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू नाइट्रोजन की ज्यादा होती है क्योंकि पी थ्री कॉन्फ़िगरेशन रखता है। आपको पूछा कि फर्स्ट की लोअर होनी चाहिए, इसमें ज्यादा आ रही है, तो ये वाला आंसर, आंसर नहीं होगा। Bromine and potassium, bromine non metal है, पोटेशियम मेटल है। नॉन मेटल की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होती है, ज्यादा होती है, तो इसमें ब्रोमीन की ज्यादा होगी इसलिए ये आंसर नहीं आएगा। अच्छा, बेरिलियम एंड बोरोन में पेनिट्रेशन इफेक्ट, इसमें इलेक्ट्रॉन एस से जाएगा, इसमें पी से जाएगा, तो बेरिलियम की ज्यादा होती है आयनाइजेशन एनर्जी, तो ये भी आंसर नहीं होगा। अच्छा, आयोडीन और आइनेस आई माइनस में माइनस से इलेक्ट्रॉन को हटाना इजी रहता है, इसकी आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू कम होगी, इसकी ज्यादा होगी, तो ये भी ऑप्शन में नहीं आएगा। लिथियम और लिथियम प्लस वन, ठीक है ना, तो लिथियम प्लस वन से इलेक्ट्रॉन को हटाना मुश्किल होता है भाई, इस वजह से इसकी आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, ज्यादा, तो इसमें ये वाला ऑप्शन आ जाएगा क्योंकि फर्स्ट की लोअर आएगी इसके अंदर, ठीक है ना। ऑक्सीजन और सल्फर में आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू ज्यादा किसकी होती है, ऑक्सीजन की ज्यादा होती है, ये वाला ऑप्शन में नहीं आएगा, ठीक है ना। अच्छा, बेटा मांगे कन्या सुंदर बाप राजी, ठीक है ना। अब देखो स्ट्रोंशियम और बेरियम की बात करें तो बेरियम की, बेरियम नीचे आता है, बेरियम की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू क्या होगी, कम होगी भाई, ठीक है ना। हमको कम का पूछा है तो ये भी ऑप्शन में आएगा। तो आपके पास कितने ऑप्शन है ऐसे, केवल दो ऑप्शन है जिसके अंदर फर्स्ट की आयनाइजेशन एनर्जी की वैल्यू लोअर आ रही, तो आंसर दो आ जाएंगे भाई, ठीक है।
नेक्स्ट देखिए, how many of them are ambidentate ligand, आपको बताना है कितने एम्बिडेंटेट लिगेंड है। देखो भाई NO2 minus ambidentate ligand, NO3 minus नहीं होगा क्योंकि नाइट्रोजन के पास अवेलेबल नहीं इलेक्ट्रॉन, ठीक है। SCN minus होगा, C two O four minus two नहीं होगा, सी टू एस टू इसका स्ट्रक्चर ये वाला होता भाई, S minus double bond S minus, तो S भी दे सकता है और ऑक्सीजन भी दे सकता है, तो ये भी एम्बिडेंटेट लिगेंड होगा। तो इसके आंसर कौन सा आएगा, थर्ड आएगा। Next, number of sigma bond present in, तो वो सिग्मा बॉन्ड की वैल्यू की बात करें, NO ये वाला pi donor, sorry sigma donor pi acceptor, ऐसे ही CO कितने भाई, तीन चार CO है, sigma donor pi acceptor, sigma donor pi acceptor, यहाँ पे एक सिग्मा, यहाँ पे एक सिग्मा, यहाँ पे भी एक एक, तो ऐसे एक में दो आ रहे तो टोटल चार है ना, तो total number of sigma bond कितने आएंगे आपके पास, आठ के बराबर, तो सिग्मा बॉन्ड कितने आएंगे, आठ के बराबर, ठीक है। चलो नेक्स्ट देखो, आपको बताना स्क्वायर प्लेनर ज्योमेट्री कौन रखता है, ठीक है। देखिए ये तो ऑक्टाहेड्रल होगा, ये नहीं होगा आंसर, ये वाला टेट्राहेड्रल रखता है, ये वाला स्क्वायर प्लेनर रखता है, सिस्प्लेटिन स्क्वायर प्लेनर, और ये भी क्या आएगा, स्क्वायर प्लेनर, तो इसका आंसर कितना आएगा, तीन आएगा, ठीक है। चलो नेक्स्ट चलते हैं, ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड कौन था, स्टैंडर्ड प्रॉब्लम है, फेरोसिन ऑर्गेनोमेटेलिक कंपाउंड, जीसस सॉल्ट भी है, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में, फ्रैंकलैंड रिएजेंट भी, सिस्प्लेटिन नहीं होता भाई क्योंकि उसमें कार्बन मेटल बॉन्ड नहीं होता, तो इसका आंसर चार आ जाएगा भाई, ठीक है। Next problem, F E three C O X, आपको एक्स की वैल्यू निकालनी। बेसिकली कार्बोनिल कंपाउंड, ज्यादातर कार्बोनिल कंपाउंड ईएन रूल को फॉलो करते हैं, तो देखते हैं एफ ई तीन आ रहा है भाई, तीन आ रहा है तो इसका मतलब इसमें मेटल मेटल बॉन्ड होगा भाई, ठीक है। अब देखते हैं एफ ई, एफ ई कितना होता है ट्वेंटी सिक्स इंटू कितना आएगा थ्री प्लस साथ में यहाँ पे डेल्टा बॉन्ड आ रहा है तो डेल्टा बॉन्ड के दो दो इलेक्ट्रॉन का कंट्रीब्यूशन टोटल सिक्स आ जाएंगे, प्लस ये कितना आएगा टू एक्स अपॉन एवरेज निकालो कितना अपॉन थ्री बराबर कितना होना चाहिए थर्टी सिक्स के बराबर। तो यहां से एक्स की वैल्यू कैलकुलेट करोगे ना तो एक्स की वैल्यू ट्वेल्व के बराबर आ जाएगी, तो इसका आंसर कितना आएगा बड़ा ट्वेल्व के बराबर आ जाएगा, ठीक है। चलो next problem, EN value of Jesus salt, Jesus salt में ईएन की वैल्यू निकालनी, कैसे निकालोगे, जीसस सॉल्ट क्या होता है PT C L three neta two C two H four, ठीक है ना, ये वाला जीसस सॉल्ट होता है। अब देखो प्लेटिनम यहाँ पे प्लस दो में होता है, ठीक है भाई, सी एल यहाँ से इलेक्ट्रॉन पे देगा, यहाँ से भी देगा और यहाँ से भी देगा, और यहाँ पे नीटा टू में ये पाई डोनर होता है, पाई एक्सेप्टर होता है, ठीक है। अब देखो प्लेटिनम होता है सेवेंटी एट नंबर का, ठीक है, प्लस टू का मतलब माइनस टू, तो सेवेंटी सिक्स हो गया, और इलेक्ट्रॉन कितना आ रहे, दो दो चार दो छह दो आठ, आठ इलेक्ट्रॉन आ रहे, तो इसका कितना आएगा एटी फोर। तो ध्यान रखना जिस सॉल्ट में मेटल आयन के ईएन की वैल्यू कितनी आएगी एटी फोर के बराबर आ जाएगी, ठीक है। Thank you very much.